हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से adda247 आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे second and third of July की मोस्ट इंपॉर्टेंट news. ओके, काफी कुछ है यार आज, काफी डेटाबेस news है, जीएसटी रिलेटेड भी है, ओके, यूपीआई रिलेटेड भी है, काफी कुछ है, डिटेल में डिस्कस करेंगे, आखिरी तक बने रहिएगा मेरे भाई। काफी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी हैं, सो एमसीक्यूज, news, काफी कुछ रहने वाला है। ओके, सो स्टार्ट करें। Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. तो यार जो पहली दफा जुड़े मेरे दोस्त, आखिरी तक बने रहिएगा और एटलीस्ट 3 दिन जुड़ना, तब आपको सेशन के बारे में समझ में आएगा किस तरीके से पैटर्न रहता है, किस तरीके से हम लोग चीजों को लेके चलते हैं। ओके, सो बढ़ते हैं। आज का मोटिवेशनल कोट है, your talent is God gift to you. Okay, तो जो हमें गिफ्ट देता है उसे हमें वो वापस भी करना होता है। मतलब गिफ्ट का तो सीधा सा सौदा है मेरे भाई, जिसने हमें दिया है ना वो हमें वापस करना पड़ेगा। तो आप अपना टैलेंट अपने पास नहीं रख सकते। तो अपना टैलेंट ना अगर छुपा कर रखना चाहते हो तो कोई फायदा नहीं है, ठीक है। टैलेंट दिखाने के लिए होता है, कुछ करके दिखाने के लिए होता है। तो जो अंदर है ना उसे बाहर निकालो। You all are talented, you all are talented. इस चीज़ को पहचानने की जरूरत है, ठीक है। देखो, जब तक ना किसी को तराशा नहीं जाएगा ना तब तक काम नहीं चलेगा, जब तक पीटा नहीं जाता ना तब तक पता नहीं चलता आवाज़ कितनी आती है। <laughs> समझ में नहीं आ रहे मेरे भाई? तो कहने का मतलब क्या है ना, देखो समझने की जरूरत है ना। देखो सब चीज़ों का एक ही अर्थ निकलता है और वो है कि आपको कुछ ना कुछ बनाना। हर एक मोटिवेशनल कोट करती है कि आपको कुछ ना कुछ बनाना, चाहे वो अच्छा इंसान बनाना, चाहे वो अच्छा व्यक्ति बनाना, चाहे मेरे दोस्त आपका अच्छा भविष्य बनाना। हर चीज़ का उद्देश्य मात्र एक ही है कि आपके जीवन को बेहतर बनाना, क्योंकि आपके जीवन को बेहतर बनाने का मतलब ये है कि आपके परिवार के जीवन को बेहतर बनाना है। मेरी बात को जरा गौर फरमाइएगा, हो सकता है आप अपने परिवार के लिए यू टर्न साबित हो। तो जरूरी है मेरे दोस्त कि आप जो अपने को नहीं समझ पा रहे अपने को समझिए। You all are talented. अगर आपको लगता है कि आप किसी सब्जेक्ट में वीक हैं तो ऐसा नहीं है, आपने उसको उतनी समय नहीं दिया जितने की जरूरत है। आपको लगता है आप किसी क्षेत्र में वीक है तो आपने उस क्षेत्र में उसको उतना नहीं दिया इसलिए वीक है, ठीक है। आपको अगर गाड़ी चलाना नहीं आती तो उसका मतलब आपने कोशिश नहीं करी इसलिए नहीं आती। जिस दिन कोशिश करेंगे वो भी आ जाएगी। जब चीज होती है घर में तो सब सीख जाते हैं ना। शुरुआत में तो लोगों को फ्रिज भी नहीं पता था कैसे खुलता है। <laughs> मैं सही बता रहा हूँ मेरे दोस्त, ठीक है। तो जीवन में मेरे दोस्त आपको समझने की जरूरत है कि, अ, जो जब तक आपने कोई चीज करी नहीं ना तब तक आपको असंभव नजर आती है। आप अपने पर विश्वास रखिए। You all are talented, you you all are super talented, okay. और खुद पर ट्रस्ट रखिए, आगे बढ़िए, प्रयास करिए। निश्चित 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 जीवन में आप कुछ करने के लिए बनाए गए हैं, ओके। निश्चित कुछ करने के लिए बनाए गए हैं और उस चीज को पहचानिए, ओके। और जो भगवान ने आपको गिफ्ट दिया ना टैलेंट, उसे निकालिए और उसे दूसरों को बांटिए, भगवान को बांटिए मेरे भाई, भगवान को दीजिए, बांटिए नहीं, भगवान को दीजिए वापस कि भाई प्रभु आपने मुझे ये दिया है ना गिफ्ट, मैं आपको वापस दूंगा। किस तरीके से दूंगा? मैं और 4 लोगों को बना के दूंगा, मैं और 4 लोगों के लिए बेहतर करके दूंगा।
तो बेहतर करने के लिए मेरे दोस्त जरूरी है कि पहले खुद बेहतर बना जाए। ओके, तो बेहतर बनने के लिए जरूरी है कि खुद पर पहले विश्वास किया जाए। तो विश्वास करिए, निश्चित तौर पर मेरे दोस्त आपको जीवन में सफलता मिलेगी। ओके, निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी, खुद पर विश्वास रखिए। अगर अपने पे विश्वास है ना तो फिर किसी चीज की जरूरत नहीं कि कोई तीसरा आप पे करे कि ना करे। अगर आपको खुद पर विश्वास है आप निश्चित तौर पे आगे जाएंगे। ओके, बाकी खुद को पॉजिटिव रखिए, आगे बढ़ते रहिए, प्रभु का आशीर्वाद लीजिए, माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, निश्चित सफलता मिलेगी। Okay, so good morning, Radhe Radhe दोस्तों। आज का पहला सवाल है, ओके, मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज काफी देशों के साथ रहती है। ओके, अब यहां पर ये जो मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज है वो उसमें दो शिप है इंडिया की, एक आईएनएस राणा और एक आईएनएस सुमेधा। इन दोनों ही शिप ने पार्टिसिपेट किया था। सवाल है with which countries navy India ने बे ऑफ बंगाल में इसको आयोजित किया है। ओके, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए मेरे दोस्त। ओके, बहुत बढ़िया। यूएसए नहीं है यार, यूएसए नहीं है। ये जो एक्सरसाइज रही है फ्रांस के साथ रही है। ओके, यूएसए के साथ भारत की जो एक्सरसाइज होती है उसमें युद्ध अभ्यास है, वज्र प्रहार है, कोप इंडिया है, टाइगर ट्रंप है। ओके, ये एक्सरसाइज भारत की यूएसए के साथ है, युद्ध अभ्यास, वज्र प्रहार, कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप। इंडोनेशिया के साथ है भारत की समुद्र शक्ति और गरुड़ शक्ति। ओके, समुद्र शक्ति, गरुड़ शक्ति। मंगोलिया के साथ भारत की एक एक्सरसाइज होती है नोमेडिक एलिफेंट। ओके, अभी इसने एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज को भी होस्ट किया था, खान क्वेस्ट करके एक्सरसाइज है, कौन मल्टीलेटरल थी, काफी देशों ने पार्टिसिपेट किया। फ्रांस के साथ भारत की होती Shakti, Varun, Garud, desert knight. Okay, Shakti, Varun, Garud, desert knight. Saudi Arab के साथ एक एक्सरसाइज है अल मोहिद अल हिंदी। ओके, अल मोहिद अल हिंदी। तो कौन कौन सी एक्सरसाइज हो गई यूएसए के साथ? युद्ध अभ्यास, Vajra Prahar, Cope India, tiger Trump. Okay, Indonesia समुद्र शक्ति, गरुड़ शक्ति। मंगोलिया, मंगोलिया के साथ खान क्वेस्ट एक्सरसाइज है। वैसे मतलब खान क्वेस्ट तो काफी देशों के साथ हो रही है, मतलब मंगोलिया ने होस्ट किया है। जो बायलेटरल होती है दो देशों के बीच में वो नोमेडिक एलिफेंट रही। फ्रांस के साथ है Shakti, Varun, Garud, desert knight. Saudi Arab Al Muhid और Al Hindi. Okay, next, on which day sixth goods and service tax day was celebrated with the vision GST at the rate six सरलीकृत कर समग्र विकास। ओके, जीएसटी एट द रेट सिक्स सरलीकृत कर समग्र विकास के विजन के साथ छठा वस्तु एवं सेवा कर किस दिवस किस दिन मनाया गया था? ओके, जीएसटी के रेट्स की बात कर लेते हैं तो हमें जो रेट देखने को मिलते हैं zero percent, five percent, okay, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent, अलग अलग टैक्स के यहां पर स्लैब है। क्लियर है?
तो ये डे जो रहा था आपका, ये फर्स्ट ऑफ जुलाई को रहा है, फर्स्ट ऑफ जुलाई को, फर्स्ट ऑफ जुलाई को आपका जीएसटी डे भी रहा था, ठीक है, जीएसटी डे। इसके अलावा सीए डे भी रहा तो CA day, okay, doctors day भी आपका इसी दिन रहा था, ठीक है, और एसबीआई डे भी इसी दिन रहा था, एसबीआई डे, ठीक है। तो ये सारे डेज आपको याद रखने हैं, क्लियर है। और एक इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव भी इसी दिन रहा था, international day of cooperative. Next, United Nation secretary general Antonio Guterres appointed Haoliang, Haoliang Zhu of China as a deputy head of UNDP. Okay, he replaced whom? मतलब यह है कि जो संयुक्त राष्ट्र के जो महासचिव हैं, एंटोनियो गुटरस साहब है महासचिव, पुर्तगाल से आते हैं, पुर्तगाल से, ओके, एंड इन्होंने चीन के हाई हाओ लियांग जू को यूएनडीपी का उप प्रमुख नियुक्त किया है। उन्होंने किसकी जगह ली है? उन्होंने किसकी जगह ली? अब इसमें जितने भी नाम है ना मेरे दोस्त, ये भी आपके लिए है, एलिमिनेट भी कर सकते हो। एड्रोस किससे है? डायरेक्टर जनरल है ये डब्ल्यू एच ओ के, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, okay, W H O. Ahmed Nasser Al Raisi, ये यार देखना पड़ेगा। नगोजी ओकोन्जो इवेला, ये डब्ल्यूटीओ की, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। राफेल मारियानो ग्रोसी, जहां तक मेरे को याद है आईएईए के, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के। उषा राव मुनारी इनको रिप्लेस किया है, ओके। अब ये उषा राव मुनारी ये इंडिया की ही है, ठीक है, ये उषा राव मुनारी ये भारत की है और इससे पहले ये यूएनडीपी की डेप्यूटी हेड के तौर पे काम कर रही थी। अब डेप्यूटी हेड के तौर पे इनकी जगह पे चाइना के, चाइना के हाओ लियांग जू को अपॉइंट किया गया, हाओ लियांग जू को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बनेगा दोस्त, हाओ लियांग जू। इसको और थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। अंडर सेक्रेटरी जनरल बनाया गया इनको, ओके, डेप्यूटी हेड बोलो, अंडर सेक्रेटरी जनरल बोलो, या एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर इनको अपॉइंट किया है। इन्होंने उषा राव मुनारी का स्थान लिया, उषा राव मुनारी का, ठीक है। ये आप ढूंढ के बताना दोस्त, ये अहमद नासिर अल राइसी, ओके, ये किसके हेड बनाए गए? Ahmed Nasir, Nasser Al Raisi, okay. Next, which organization with Deen Dayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission entered into a partnership aimed at empowering women? इस तरीके की न्यूज एग्जाम में काफी आती है जब संस्थाओं के साथ समझौते होते हैं, ओके। तो महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस संगठन ने दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के साथ एक समझौते पर या साझेदारी की है? मतलब एक मिशन है जिसका नाम है Deendayal Antyodaya Yojana national urban livelihood mission. अब इसके साथ किस ऑर्गेनाइजेशन ने समझौता किया? उद्देश्य यही है कि जो महिलाएं हैं उनको एम्पावर करना। अब ये जो मिशन है इसका पर्पस होता है जो लोग हैं उनको स्किल करना, ओके, रोजगार अर्बन क्षेत्र में भाई बेरोजगारी काफी उच्च स्तर पे है भाई, हर कोई तो व्यक्ति ऐसा नहीं जिसको तुरंत जॉब मिल रही है, संघर्ष कोई ना कोई कर ही रहा है। बहुत सारे व्यक्ति ऐसे भी हैं मेरे दोस्त जिनके पास कोई स्किल नहीं है, जिस कारण वो जॉब नहीं पा पा रहे। तो ऐसे में यहाँ पर यह है कि अर्बन शहरी क्षेत्र में स्किल करने के लिए यहाँ पर एक प्रोग्राम है, इसका नाम है नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन। इसका पूरा नाम है Deendayal Antyodaya Yojana national urban livelihood mission, okay. अब इसके लिए जो समझौता हुआ वो यूएनडीपी के साथ हुआ है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ, ओके, यूएनडीपी। अब इस न्यूज को जरा समझते हैं।
यूएनडीपी ने पार्टनरशिप करी है डीएआई एनयूएलएम के साथ, इस चीज के लिए जो वीमेन एंटरप्रेन्योर है इनको एम्पावर करने के लिए। इसमें की हाईलाइट क्या रही थी कि जैसे कि जो केयर इकोनॉमी होगी, care economy, digital economy, electric mobility, waste management, food packaging और इस क्षेत्र में यहां पर महिलाओं को ट्रेन किया जाएगा। तो पार्टनरशिप का उद्देश्य क्या है, जो महिलाएं हैं उनके लिए यहां पर बेहतर अवसर उपलब्ध। तो फाइनली ओके ओके, तो यहाँ पर देखो हम लोगों ने ये समझ लिया हाईलाइट क्या है इस पार्टनरशिप की। अब यहाँ पर ये देख लेते हैं कि इसमें समय कितना लगेगा। ओके, तो प्रोजेक्ट जो होगा ये शुरुआत में दोस्त आठ शहरों के लिए रहने वाला है, आठ शहरों के लिए, और इसमें तीन साल का समय लिया गया। ओके, तीन साल में इसको पूरा किया जाएगा। तो पूरे, पूरे परियोजना शुरुआती चरण में आठ शहरों को कवर करेगी और दो हज़ार पच्चीस से आगे विस्तार की संभावना के साथ तीन वर्षों तक ये चलने वाली है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। दीनदयाल अंत्योदय योजना को urban ministry of housing and poverty alleviation के द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है। दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल अर्बन लाइवलीहुड जो मिशन है इसको urban ministry of housing and poverty alleviation के द्वारा इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। इसका पर्पस क्या है, अर्बन पुअर को अपलिफ्ट करना। ओके, उनको लाइवलीहुड जो अपॉर्चुनिटीज है स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से प्रोवाइड करके। केंद्र प्रायोजित सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है मेरे भाई। ओके, सेंटर और स्टेट का जो शेयर है इसमें इस वाली पॉइंट को अभी हटा दीजिएगा। ओके, अभी ये वाले पॉइंट मत पढ़ो, सेंटर और स्टेट का शेयर, क्योंकि इसमें मुझे और भी चीज ऐड करनी है। अभी बस इतना याद रखो इसको इंप्लीमेंट कौन कर रहा है और इसका पर्पस क्या है। पर्पस बहुत पूछा जा रहा है एग्जाम में। क्लियर है। Next, Hastinapur wildlife sanctuary is located in which state? Okay, Hastinapur wildlife sanctuary किस स्टेट में लोकेटेड है? Hastinapur wildlife sanctuary is located in which state मेरे भाई? Hastinapur wildlife sanctuary is located in which state? अब आप कहोगे सर ये क्यों पढ़ा रहे हो, तो उस न्यूज में इसलिए, ठीक है। स्टैटिक ना मेरे भाई करंट से निकल के आ रहा है, अलग से कहीं नहीं आ रहा। बहुत बढ़िया, यहां आंसर बनेगा it is in Uttar Pradesh. Okay, कहां पर? उत्तर प्रदेश में। अब न्यूज में क्यों रहा था? असल में एक सारस क्रेन सर्वे रहा था उत्तर प्रदेश में। ओके, सारस क्रेन स्टेट बर्ड है उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है सारस क्रेन। और सारस क्रेन सर्वेक्षण के दौरान तीन पक्षी प्रजातियां पाई गई थी और ये तीन पक्षी प्रजातियां यहीं पर पाई गई थी, इसीलिए Hastinapur wildlife sanctuary news में है। एक और पॉइंट आता है कि जो बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में वेटलैंड है ना, उसको डेवलप किया जाएगा बर्ड्स के कंजर्वेशन के लिए। ओके, तो ये कह रहे हैं कि जो पक्षियों के संरक्षण के लिए बिजनौर जिले में आर्द्र भूमियों को साफ कर विकसित किया जाएगा। तो अपने काम की चीज जो यहाँ से बनती है ना, वो ये बनती है कि Hastinapur wildlife sanctuary news में रहा, वो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। ओके, नेक्स्ट यार, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने डिकेड ओल्ड जो पीस कीपिंग मिशन है ऑपरेशन मिनुस्मा, ओके मिनुस्मा, वैसे तो इसको M I N U S M A पढ़ो, बट फिर भी अपनी जुगाड़ के लिए हम लोग इसको मिनुस्मा पढ़ लेते हैं कि ऑपरेशन जो मिनुस्मा है अभी इसको एंड किया गया, एक पीस कीपिंग मिशन चल रहा था, मतलब ये यूनाइटेड नेशन का सेकंड लार्जेस्ट मिशन बोलेंगे, और ये लेबनान के बाद दूसरा मिशन था, इतना डेंजरस मिशन बोलेंगे हम लोग इसको, क्योंकि इसमें 300 से ज्यादा पीस कीपर्स की डेथ हो गई है, 300 से ज्यादा पीस कीपर्स की डेथ हो गई। ओके, अब ऐसे में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, उसने इस मिशन को एंड कर दिया है। अब ये किस देश में है, सवाल बहुत सिंपल सा है, ये किस देश में है मेरे भाई ये मिशन? बहुत बढ़िया, फटाफट आंसर करो दोस्त। तो यहाँ पर आंसर बनेगा माली। ओके, ये कहाँ पर? माली में, माली में ये मिशन एंड किया गया है। तो United Nation multi dimensional integrated stabilization mission in Mali, okay, इसका नाम बनता है यूनाइटेड नेशन। अब आप ये मत सोचना एम फॉर क्या, आई फॉर क्या, एन फॉर क्या, you for क्या, इसमें इसकी फुल फॉर्म बनेगी, वो फ्रेंच में दे रखी है फुल फॉर्म। अब फ्रेंच में तो हमें याद नहीं करनी फुल फॉर्म, तो हम इसको इंग्लिश में याद करेंगे, United Nation multi dimensional integrated stabilization mission in Mali. Okay, तो ये यूनाइटेड नेशन एक पीस कीपिंग मिशन रहा था। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने इस मिशन को 2013 में डिप्लॉय किया था to support foreign and local effort to restore stability. तो माली में जो स्टेबिलिटी उसको रिस्टोर करने के लिए, स्थिति को बहाल करने के लिए इस मिशन को लॉन्च किया गया था, और अब इस मिशन को एंड किया जा रहा है। ओके, माली की कैपिटल बमाको है, करेंसी यहां पर फ्रैंक चलती है। Next, West Indies to miss ODI World Cup for the first time in 48 years after qualifier loss to which country in ICC cricket World Cup qualifier super six fixtures in Harare. देखो न्यूज को जरा समझना है क्या, आईसीसी जो वर्ल्ड कप है इस साल कहां पर होने वाला है सर? इंडिया होस्ट करेगा आईसीसी वर्ल्ड कप को। बहुत सिंपल है, इंडिया होस्ट करेगा 2023 का वर्ल्ड कप। अब उससे पहले क्या है कि कुछ एक देश है जिनको कि मेरे दोस्त क्वालिफायर जो राउंड है उससे गुजरना पड़ रहा था। अब उसमें श्रीलंका भी रहा, वेस्ट इंडीज भी रहा। श्रीलंका तो चलो क्वालिफाई कर गया, ये जो वेस्ट इंडीज है ये नहीं यार क्वालिफाई कर पाया, ये डिस्क्वालीफाई हो गया। मतलब पहली बार है कि वर्ल्ड कप है, मतलब वेस्ट इंडीज खेलेगा ही नहीं। बहुत बड़ी न्यूज है मेरे भाई ये वाली कि वेस्ट इंडीज खेलेगा ही नहीं, ठीक है, 48 सालों के इतिहास में पहली दफा है। अब सवाल बहुत सिंपल सा है यहाँ पर कि मतलब किससे हार कर ही है मेरे दोस्त इनको बाहर होना पड़ा है, किससे हार कर? बहुत बढ़िया, वेल डन मेरे दोस्त। यहां पर आंसर बनेगा स्कॉटलैंड। ओके, स्कॉटलैंड। अब एक दो पॉइंट लिखा रहा हूं, उसको ध्यान दीजिएगा। 2023 का जो वर्ल्ड कप है इसको तो क्लियर हो गया, ये अपना प्यारा भारत होस्ट कर रहा है, और ये वर्ल्ड कप है 50-50 ओवर का, 50-50 ओवर का वर्ल्ड कप है। ओके, जो 2024 का वर्ल्ड कप होगा इसे कौन होस्ट करेगा? 2024 का वर्ल्ड कप, सर क्या मजाक कर रहे हो, 2024 में वर्ल्ड कप कब होगा?
अरे सॉरी मेरे भाई, तो 2027 लिख ले, ठीक है। 2027 का वर्ल्ड कप कौन होस्ट करेगा? South Africa, okay, Namibia and Zimbabwe, okay, South Africa, Namibia, Zimbabwe. फिर 2031 का वर्ल्ड कप इंडिया में फिर दोबारा से होगा मेरे भाई, इंडिया एंड बांग्लादेश इसको होस्ट करेंगे। तो एक बार फिर सुनिएगा जरा ध्यान से, 2023 का वर्ल्ड कप इंडिया होस्ट कर रहा है, 2027 का world cup South Africa, Namibia और जिम्बाब्वे होस्ट कर रहा है, और 2031 का world cup India and Bangladesh host करेगा, India and Bangladesh. Clear. Next, SBI appointed Kameshwar Rao Kodavanti as its chief financial officer, he replaced whom. असल में अगर कोई और किसी bank का होता चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है, कंपनी वगैरह का होता तो शायद मैं कहता इतना रेलेवेंट नहीं है। ओके, एमडी एंड सीईओ पढ़ लो, चेयरमैन पढ़ लो, अपने काम की चीज वो बनती है। बट मेरे भाई यहां पर बात हो रही है किसकी? सर यहां पर बात हो रही है स्टेट bank ऑफ इंडिया की। ऐसे में मेरे दोस्त यहां पर चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर मैंने पिक किया है, और कोई रीजन नहीं है, ठीक है। अदरवाइज मैं इसको स्किप भी कर सकता था, बट दो तीन बड़े बड़े न्यूज़पेपर में मेरे भाई इस news को कवर किया गया है। यहां पर जो आंसर बनता है दोस्त वो बनता है option number 1, Charanjit Surinder Singh Atara. Okay, Charanjit Surinder Singh Atara यहां पर अपना आंसर बनेगा। अब इसके अलावा और क्या हो सकता है अपने लिए इंपॉर्टेंट राइट नाउ? अभी हाल फिलहाल मेरे दोस्त गिफ्ट सिटी, गिफ्ट सिटी का नाम सुना आप लोगों ने? हाँ सर सुना है गिफ्ट सिटी। इसके चेयरमैन बनाए गए, चेयरमैन, और गिफ्ट सिटी के चेयरमैन कौन बनाए गए? हसमुख अदिया। ओके, हसमुख अदिया, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम का क्वेश्चन है ये वाला कि who has been appointed chairman of GIFT City. GIFT City का चेयरमैन किनको बनाया गया? हसमुख अदिया साहब को। ओके, हसमुख अदिया साहब को गिफ्ट सिटी का चेयरमैन बनाया गया, और किसकी जगह पे? सुधीर मांकड़ की जगह पे। ओके, सुधीर मांकड़, सुधीर, सुधीर मांकड़, ओके, सुधीर मांकड़ की जगह पे इनको अपॉइंट किया गया है। एक और हम लोगों ने एक news पढ़ी थी रॉ के बारे में, research and analysis wing. Okay, raw के हेड कौन बनाया गया? रॉ के रवि सिन्हा, रवि सिन्हा को रॉ का हेड बनाया गया। ओके, रवि सिन्हा रॉ के हेड बने हैं, रॉ, ठीक है। रिजर्व bank ऑफ इंडिया, इसके अभी डेप्यूटी गवर्नर बनाए गए, डेप्यूटी गवर्नर इनका नाम क्या है? S Janaki Raman. Okay, S Janaki Raman, S Janaki Raman deputy governor reserve bank of India. Okay, RBI, clear. UPSC, इसके भी मेंबर बने एक विद्युत बिहारी, विद्युत बिहारी, ओके, विद्युत बिहारी, इनको यूपीएससी का मेंबर बनाया गया, यूपीएससी का। Equitas small finance bank, okay, Equitas small finance bank, इसके अभी हेड फिलहाल फिलहाल मतलब एमडी एंड सीईओ रीअपॉइंट किए गए, पीएन वासुदेवन, पीएन वासुदेवन, मतलब ये पहले से ही है एमडी एंड सीईओ, इनको रीअपॉइंट किया गया, रीअपॉइंट किया गया। ओके, एक्सिस bank है, इसके एक्सिस bank के जो चेयरमैन बनाए गए, चेयरमैन, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाए गए, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, इनका नाम क्या है सर? एन एस विश्वनाथन। सारे अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, एन एस Viswanathan, okay, N S Viswanathan, इनको नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बना दिया गया एक्सिस bank का, एक्सिस bank का। क्लियर है भाइयों? चलो next, National Cooperative Union of India has joined forces with which company to launch innovative e commerce application. ये बहुत शानदार news है दोस्त। मतलब क्या है कि जो कोऑपरेटिव है, जो सहकारी समितियां हैं, कोऑपरेटिव है, वो जो अपना प्रोडक्ट बनाएंगे, अब उस प्रोडक्ट को दिखाएंगे और दिखाने के बाद बेचेंगे मेरे भाई। ओके, बिना दिखाए तो बिकेगा नहीं। तो प्रोडक्ट को दिखाने के लिए उनको कोई प्लेटफॉर्म की जरूरत है। भाई कैसे प्लेटफॉर्म नहीं होगा, मतलब प्लेटफॉर्म नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा भाई? कोई भी कोऑपरेटिव है जो प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं उसके लिए उनके पास एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जिसपे कि वो अपने प्रोडक्ट को मेरे दोस्त दिखा पाए और फिर बेच पाए, प्रमोट कर पाए। अब ऐसे में यहां पर जो National Cooperative Union of India है, ओके, भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ है, उसने निम्न में से किस कंपनी के साथ अभी हाथ मिलाया है एक ई कॉमर्स एप्लीकेशन लॉन्च करने के लिए, ई कॉमर्स एप्लीकेशन लॉन्च करने के लिए। तो मेरे भाई ये जो हाथ मिलाया इन्होंने, ये गूगल क्लाउड के साथ मिलाया, ओके, गूगल क्लाउड के साथ। इसको रट्टा मारिएगा मेरे भाई, ठीक है, गूगल क्लाउड के साथ। ये जो एप्लीकेशन है इसका उद्देश्य क्या है? इसका एप्लीकेशन का उद्देश्य है जो इंडियन कोऑपरेटिव है, जो भारतीय सहकारी समिति है मेरे भाई, उनको एम्पावर करना, उनको मजबूत करना है। ओके, तो ये इनको एक डिजिटल मंच प्रदान करना है, डिजिटल प्लेटफॉर्म, जिससे कि जो अपना प्रोडक्ट है उसको मेरे दोस्त दिखा पाए और ऑनलाइन बेच पाए। ठीक है, तो ऐप का उद्देश्य भारी भारतीय सहकारी समितियों को अपने उत्पादों को ऑनलाइन प्रदर्शित करने और बेचने के लिए एक डिजिटल मंच प्रदान करने के लिए सशक्त बनाना है। अब यहां से शुरू होती है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कहानी। इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव वाले दिन उन्होंने कुछ ना कुछ तो किया है मेरे भाई, क्या किया वो समझते हैं। अभी सेवनटीन्थ इंडियन कोऑपरेटिव कांग्रेस रही थी फर्स्ट ऑफ जुलाई को, okay, international day of cooperative भी रहा था, ठीक है। तो सेवनटीन्थ इंडियन ये कोऑपरेटिव कांग्रेस रही थी नई दिल्ली पे और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। इस दौरान इन्होंने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म एनसीयूआई हट को लॉन्च किया है। जरा ध्यान से देखिएगा मेरे भाई, ठीक है। ये जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है एनसीयूआई हट, इसको लॉन्च किया था फॉर कोऑपरेटिव प्रोडक्ट। तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पहले तो नई दिल्ली में सेवनटीन्थ इंडियन जो कोऑपरेटिव कांग्रेस है इसको इनॉग्रेट किया। चलिए ठीक है, कहां पर हुई थी? नई दिल्ली में सेवनटीन्थ एडिशन था, मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट की गई। इस दौरान इन्होंने एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है कोऑपरेटिव प्रोडक्ट के लिए, ओके, सहकारी उत्पादों के लिए, और इसका नाम है एनसीयूआई हाट, ओके, एनसीयूआई हाट। क्लियर है भाइयों? आगे बढ़ते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस दौरान एक किताब भी अनवील की थी कोऑपरेटिव ग्रोथ और ट्रेंड के ऊपर इंडिया में, ओके। तो भारत में सहकारी विकास और रुझान पर एक पुस्तक का भी अनावरण किया। ये रीड करने वाला पॉइंट है। ये जो कांग्रेस रही थी मेरे दोस्त, ओके, सेवनटीन्थ इंडियन कोऑपरेटिव कांग्रेस, इसको ऑर्गेनाइज किया था एनसीयूआई के द्वारा, एनसीयूआई के द्वारा। क्लियर भाइयों?
First Saturday of July international day of cooperative रहा था। हाँ जी, फर्स्ट सैटरडे ऑफ जुलाई रहता है ये। इस साल फर्स्ट सैटरडे ऑफ जुलाई कब रहा मेरे भाई? फर्स्ट ऑफ जुलाई को रहा था, इसलिए इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव आपका फर्स्ट ऑफ जुलाई को रहा। आगे, in which state Naga Muchilinda Buddhist stupa located? अब आप कहोगे सर ये भी इंपॉर्टेंट है, भाई खुद देखना, मैं भी आगे पढ़ाऊंगा एक्सप्लेनेशन में, कैसे इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। ठीक है, आप कहोगे सर स्तूपा एग्जाम में आने लगा है तो आप जितने भी देश में स्तूपा सारे रट्टा मार दोगे, नहीं यार, ये बड़ा मतलब बैड प्रैक्टिस है, ऐसा नहीं करना। आपको ये देखना है कि ये न्यूज में चल रहा है तो पकड़ के लेके चलना है। ओके, नागा मुचिलिंडा बौद्ध स्तूप किस राज्य में स्थित है? ओके, किस राज्य में स्थित है? अभी एक डाक कवर लॉन्च किया गया है, एक डाक लिफाफा लॉन्च किया गया है स्तूपा के नाम से। अब कौन से के नाम से क्या किया गया वो समझेंगे। तो दोस्तों ये है कहां पर? ये तेलंगाना में, ओके, तेलंगाना में, ठीक है, नागा मुचिलिंडा बौद्ध स्तूप। अब ये जो नागा मुचिलिंडा बौद्ध स्तूप है ये कहां पर है? धुलिकट्टा में। ओके, अब इसको ना कुछ जगह आपको लिखा मिलेगा धुलिकट्टा बुद्ध बुद्धिस्ट स्तूप। ओके, तो अगर धुलिकट्टा बुद्ध बुद्धिस्ट स्तूपा लिखा आ रहा है या नागा मुचिलिंडा आ रहा है तो बात एक ही है मेरे भाई। ओके, ये पेडापल्ली डिस्ट्रिक्ट में है और इसको स्पेशल रिकॉग्निशन मिला है। कैसे मिला है? जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, ओके, डाक विभाग है, उसने एक स्पेशल कवर रिलीज किया था nine years of Telangana statehood, मतलब तेलंगाना के नौ वर्ष, तेलंगाना जो राज्य है उसके नौ वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक विशेष लिफाफा जारी कर किया गया है इस नामा नागा मुचिलिंडा बौद्ध स्तूप के नाम से। ओके, ये जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो Hussaini Vagu. Okay, Hussaini Vagu, it is located on the bank of Hussaini Vagu. ये पॉइंट याद रखना दोस्त। एक और पॉइंट रहा था यहां पर कि जो जी किशन रेड्डी साहब है, अपने कल्चर मिनिस्टर है, टूरिस्ट मिनिस्टर है, इनके द्वारा ये स्पेशल जो डिसीजन लिए गए, मतलब सिंपल शब्दों में बोले तो जी किशन रेड्डी साहब जो अपने कल्चर मिनिस्टर है, टूरिस्ट मिनिस्टर है, इन्होंने स्पेशल पोस्टल कवर लॉन्च किया था तेलंगाना के नौ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में। उसमें क्या रहा था, बुद्धिस्ट जो हेरिटेज है तेलंगाना के बबरपुर कुरू में, ओके, डाक सदन में, उसके नाम से पोस्ट कार्ड लॉन्च किया। तो मतलब एक तो पोस्ट कार्ड रहा है मेरे भाई, ठीक है, एक तो पोस्ट कार्ड रहा है यहां पर, ठीक है, post card, picture post card रहा है ऑन बुद्धिस्ट हेरिटेज तेलंगाना बबा बबापुर कुर्रू। अब देखो ये भी आ सकता है, एक बुद्धिस्ट हेरिटेज बबापुर कुर्रू कहां पर है, तो ये तेलंगाना में है। इसके नाम से तो मेरे भाई यहां पर post card, picture post card launch किया गया। और नागा मुचिलिंडा बुद्धिस्ट स्तूप, इसके नाम से मेरे दोस्त एक स्पेशल कवर लॉन्च किया गया था, ठीक है, एक लिफाफा जारी किया गया। तो ये दो पॉइंट याद रखना, इस वजह से न्यूज में रहा था, मैंने स्टैटिक में डाल दिया इसको। नेक्स्ट यार, which financial technology company tie up, किस फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी ने भी टाई अप किया है श्रीराम फाइनेंस के साथ to expand its loan distribution business. तो अपने लोन डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए अभी श्रीराम फाइनेंस के साथ किस कंपनी ने समझौता किया मेरे भाई? फटाफट बताइए दोस्त।
किस कंपनी ने अभी हाल फिलहाल टेक्नोलॉजी कंपनी ने श्रीराम फाइनेंस के साथ अपने जो लोन डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस है उसे एक्सपेंड करने के लिए समझौता किया? तो ये कंपनी रही पेटीएम। ओके, पेटीएम। अब होगा क्या वो समझने की जरूरत है। पेटीएम ने अनाउंस किया है कि जो श्रीराम फाइनेंस है उसके साथ मेरी पार्टनरशिप हुई है। अब इस पार्टनरशिप में क्या होगा कि जो श्रीराम फाइनेंस का जो लोन प्रोडक्ट है वो पेटीएम के जो प्लेटफॉर्म पर कस्टमर्स होंगे उनको डिजिटली अवेलेबल कराया जाएगा। तो पेटीएम ने श्रीराम फाइनेंस जो कि इंडिया की largest retail NBFC non banking finance company है, इसके साथ समझौता किया है। इस पार्टनरशिप के तहत इस समझौते के हिस्से के एक रूप में श्रीराम फाइनेंस के जो ऋण उत्पाद होंगे, लोन प्रोडक्ट होंगे, वो पेटीएम के जो प्लेटफॉर्म है उस पर डिजिटल रूप से उपलब्ध होंगे, specially for Paytm customers. Okay, next यार, who has been honoured with Global Indian Icon of the Year Award at UK India Award। यार ये न्यूज अच्छी है, ठीक है। यूके इंडिया अवार्ड जो रहे हैं, यूके इंडिया जो अवार्ड रहे हैं उसमें Global Indian Icon of the Year Award किसको दिया गया है? तो sir Global Indian Icon of the Year Award जो दिया गया है वो मैरी कॉम को दिया गया। ओके, मैरी कॉम। अब जरा न्यूज समझते हैं। ये जो फिल्म मेकर शेखर है, इस देखो ये तो एक अवार्ड हो गया, इसमें तीन अवार्ड पढ़ेंगे हम लोग। ये जो यूके इंडिया अवार्ड रहा है इसमें Golden Indian Icon of the Year Award तो दिया गया मैरी कॉम को, ठीक है। अब इनके अलावा जो फिल्म मेकर है शेखर कपूर, ओके, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है in the field of cinema, जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा उसके लिए। ध्यान दीजिएगा, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको दिया गया? फिल्म मेकर शेखर कपूर को। ओके, इसके अलावा इंडिया का जो फर्स्ट एवर ओलंपिक मेडलिस्ट है वीमेन मैरी कॉम, इनको दो Global Indian Icon of the Year Award दिया, ये पढ़ लिया हम लोगों ने। एक और रहा था, हाँ, Nehru Centre in London, okay, Nehru Centre in London, इसको यूके इंडिया अवार्ड मिला है for significant contribution to UK India relation. तो यूके इंडिया रिलेशन में जो इसका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है नेहरू सेंटर इन लंदन, इसके लिए इसको मेरे दोस्त यूके इंडिया अवार्ड दिया गया। तो तीन चीजें याद रखनी है आपको यहाँ पर, यूके इंडिया मतलब ये नेहरू सेंटर इन लंदन, इसको सम्मानित किया गया, मैरी कॉम जी को सम्मानित किया गया, एंड मेरे भाई फिल्म मेकर शेखर कपूर है, इनको सम्मानित किया गया है इस यूके इंडिया अवार्ड्स में, यूके इंडिया अवार्ड में। क्लियर है? ठीक है, ये अवार्ड का पांचवा साल है, the award is now in the fifth year, ये अवार्ड का पांचवा साल रहा है। नेक्स्ट देखिएगा, who has been reappointed as a Solicitor General of India। News अच्छी है ये वाली, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं उनके सबॉर्डिनेट होते हैं Solicitor General of India. Attorney General of India उसके ही सबॉर्डिनेट होते हैं Solicitor General of India. Okay, ये second highest, second highest law officer होते हैं, सेकंड हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं देश में, जो कि अटॉर्नी जनरल को असिस्ट करने के लिए बनाए जाते हैं। ओके, अटॉर्नी जनरल को असिस्ट करने के लिए बनाए जाते हैं। हम्म।
ओके, तो यहाँ पर आंसर की बात करें मेरे भाई, ये है तुषार मेहता। इनको फिर दोबारा से अपॉइंट किया गया तुषार मेहता। असल में न्यूज तो ये रही थी कि जो तुषार मेहता है ये इनके साथ साथ senior advocate solicitor general Tushar Mehta, इनको रीअपॉइंट किया गया। इनके साथ साथ यहाँ पर मेरे भाई छह और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल है, उनको भी सुप्रीम कोर्ट में मेरे भाई अपॉइंट किया गया। ओके, तो यहाँ पर याद रखना ये senior advocate solicitor general Tushar Mehta has been reappointed solicitor general of India for a further period of 3 year, मतलब 3 सालों के लिए। और इनका ये एक, अब टेनर अभी हाल फिलहाल एग्जाम में पूछा गया था, तो बड़ी बड़ी अपॉइंटमेंट है उसमें तो टेनर जानना इंपॉर्टेंट बनता है मेरे दोस्त, ठीक है। तो यहाँ पर 3 सालों के लिए सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया किसको बनाया गया? तुषार मेहता को। तुषार मेहता को फिर दोबारा से बना दिया गया है, ठीक है। 6 और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल है, इनके नाम हमें नहीं पढ़ने, हमें सिर्फ ये पढ़ना है कि Tushar Mehta solicitor general of India बने। अब अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की बात करें तो attorney general is the highest law officer of country. Okay, अभी मैंने बताया था कि solicitor general of India second highest law officer है, तो हाईएस्ट ऑफिसर कौन हो गए यहाँ पर? सर अटॉर्नी जनरल हो गए। ओके, अब अभी वर्तमान में अटॉर्नी जनरल कौन है? तो सीनियर एडवोकेट आर वेंकट रमनी है। इनको अटॉर्नी जनरल बनाया गया था 1 अक्टूबर को, लास्ट ईयर 1 अक्टूबर को, और इनका जो टेनर है वो 3 साल का है, 2025 तक का। क्लियर है भाइयों? डन। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, अटॉर्नी जनरल मतलब हाईएस्ट लॉ ऑफिसर कौन है देश में? तो अटॉर्नी जनरल है। अभी हाल फिलहाल कौन अपॉइंटेड है? तो आर वेंकट रमनी अपॉइंटेड है। कितने सालों के लिए इनको अपॉइंट किया गया? 2025 तक का इनका कार्यकाल रहने वाला है, 2025 तक का इनका कार्यकाल रहेगा। क्लियर? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त। India beat which country? Bharat ने किस देश को हराकर 42-32 से फाइनल में एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 अपने नाम की थी, जो कि साउथ ऑफ कोरिया के बुसान में रही थी। तो दक्षिण कोरिया के बुसान में एशिया कबड्डी चैंपियनशिप में 2023 के फाइनल में भारत ने किस देश को 42-32 से हराया? 42-32 से। ये सारी नई न्यूज चल रही है ताजा ताजा मेरे भाई। देखो मंडे का दिन होता है, काफी न्यूज होती है, तो पॉसिबल नहीं होता कि सारा डिटेल में पढ़ाया जाए, तो मैं कुछ MCQ में डाल देता हूँ, कुछ डिटेल में। डिटेल में आज जो पढ़ेंगे वो काफी डेटाबेस है, ठीक है, तो उन तक तो मेरे दोस्त समझना पड़ेगा, आपको तसल्ली से सुनना पड़ेगा। यूपीआई रिलेटेड भी है, ओके, एक यूनिकॉर्न रिलेटेड भी है। यूनिकॉर्न में मैं आपको चीता यूनिकॉर्न आज पढ़ाऊंगा, कुछ डेजलर वेजलर करके भी है वो भी पढ़ाऊंगा, काफी कुछ है डिटेल में पढ़ने के लिए। महाराष्ट्र की मेरे दोस्त, महाराष्ट्र में उथल पुथल ही चलता रहता है, डिप्टी सीएम ही सीएम ही बदलते रहते हैं, तो अब एक और नए डिप्टी सीएम बन गए महाराष्ट्र में। एक ऐसा रेस्टोरेंट ओपन किया गया है जो कि पानी में चलेगा, काफी कुछ है, अमित शाह साहब ने भी इनॉग्रेट किया है, लगे याद मेरे दोस्त, वो भी पढ़ेंगे हम लोग। एक का एक कंपनी का एक bank में मर्जर हुआ है, बहुत बड़ा मर्जर है वो, जिससे कि वो मेरे दोस्त विश्व का चौथा सबसे बड़ा bank बन गया है। तो काफी कुछ है डिटेल में पढ़ने के लिए, बस एंड तक जुड़े रहिएगा। ओके, तो यहाँ पर आंसर बनेगा मेरे दोस्त ईरान। ओके, ईरान जीत, ईरान को हराकर भारत ने यहाँ पर एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 अपने नाम कर लिया है, ठीक है। ये कहां पर रहा था? तो रिपब्लिक ऑफ कोरिया में जो बुसान है वहां पर इस कल्चरल सेंटर में ये मैच रहे थे।
एशियन कबड्डी चैंपियनशिप फाइनल रहा था और इसमें इंडिया ने ईरान को हरा दिया, ठीक है, इंडिया ने ईरान को। ये भारत का आठवां टाइटल रहा था नौ संस्करण में। टोटल मेरे भाई नाइन एडिशन हुए, नाइन एडिशन में ये भारत का एट्थ टाइटल रहा था। इंडिया के कैप्टन का नाम है पवन सहरावत, इन्होंने फ्रंट से लीड किया था, आप इतना याद रखो। भारतीय कप्तान का नाम क्या है मेरे भाई? भारतीय कप्तान का नाम है पवन सहरावत। ओके, नौ संस्करणों में से ये भारत का आठवां खिताब रहा था, आठवां खिताब। और ये कोरिया गणराज्य के बुसान में रही थी एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023, और भारत ने मेरे दोस्त किसको हरा दिया? ईरान को हरा दिया। क्लियर है? नेक्स्ट, छह टीम रही थी, Iran, India, Japan, Korea, Chinese Taipei, Hong Kong, जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। World sports journalist day is celebrated every year on which day? World sports journalist day किस दिन मनाया जाता है? ये जो डे रहा मेरे भाई सेकंड ऑफ जुलाई को। ओके, तो ये मेरे दोस्त कल मनाया गया था world sports journalist day. Okay, world sports journalist day. Which bank approved 391 million for Assam and Tripura to boost health care and economic opportunities? Okay, तो किस bank ने अभी स्वास्थ्य देखभाल को मजबूत करने के लिए, भाई स्वास्थ्य देखभाल को मजबूत करना पहली प्रायोरिटी स्टेट्स की होनी चाहिए, तो जो हेल्थ केयर है उसको बेहतर करना है, उसके लिए तीन सौ इक्यानवे मिलियन यूएस डॉलर अभी अमाउंट दिया गया असम और त्रिपुरा को। ओके, अभी किसके द्वारा दिया गया, किस bank ने यहां पर यह अमाउंट दिया है, किस bank ने अमाउंट दिया मेरे दोस्त? बहुत बढ़िया, यहां पर आंसर बनेगा मेरे दोस्त विश्व bank. ओके, वर्ल्ड bank. अभी वर्ल्ड bank ने, वैसे तो इसको डिटेल में भी पढ़ सकते हैं हम लोग, काफी डिटेल में मैं लिख के लाया हूं कि ये असम के किस प्रोग्राम के लिए, ये आप रीड कर लेना। असम के लिए 251 मिलियन है, ठीक है, असम को यहाँ पर 251 मिलियन दिया गया इसमें से, और जो रेस्ट बचता है 140 मिलियन वो यहाँ पर त्रिपुरा को दिया गया। ओके, त्रिपुरा को दिया गया। तो ये सारी चीजें रीड कर लेना मेरे दोस्त। इसके अलावा बस इतना याद रखो कि हाँ, असम और त्रिपुरा इन दो स्टेट के लिए 391 दिया गया, कितना किस किस को दिया गया। अभी हाल फिलहाल अगर विश्व bank की बात करें, वर्ल्ड bank की, तो वर्ल्ड bank ने 358 मिलियन यूएस डॉलर दिए थे। किस पर्पज से दिए थे दोस्त? साउथ एशिया में पहले डेडिकेटेड रोड सेफ्टी प्रोजेक्ट के लिए, रोड सेफ्टी प्रोजेक्ट के लिए। Okay, and it is for Bangladesh, it is for Bangladesh. वैसे मैं बांग्लादेश वगैरह, नेपाल, श्रीलंका, इनको जो लोन दिया जा रहा है वो कवर नहीं करता भाई। मेरे को तो दोस्त ये सोचना रहता है कि इंडिया का लोन भी पढ़ो, अब इंडिया के अलावा मेरे दोस्त हम लोग अड़ोसी पड़ोसियों का भी लोन पढ़ो, तो अपन की प्रायोरिटी इंडिया होनी चाहिए। अगर एग्जामिनर एक बार पूछ लिया बांग्लादेश, तो इसका मतलब ही नहीं कि जिंदगी भर मेरे भाई अड़ोसी पड़ोसी भी याद करेंगे। अगर कुछ अलग चीज के लिए, जैसे कि साउथ एशिया में डेडिकेटेड रोड सेफ्टी प्रोजेक्ट के लिए दिया गया लोन, तो ये पहला डेडिकेटेड रोड सेफ्टी प्रोजेक्ट है, इसलिए बांग्लादेश पढ़ा रहा हूं। अगर नॉर्मल किसी और पर्पज से दिया हो तो शायद मैं इसको नहीं पढ़ा रहा होता मेरे भाई, ठीक है। थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, नहीं दिमाग लगाएंगे तो फिर तो ऐसे में सारे देशों के पढ़ते रहो, फिर तो कुछ बचा ही नहीं मेरे भाई, ठीक है। तो वर्ल्ड bank ने यहां पर मेरे दोस्त 358 मिलियन यूएस डॉलर दिया है first dedicated road safety project के लिए साउथ एशिया के लिए। किसको दिया? बांग्लादेश को। वर्ल्ड bank ने अभी हाल फिलहाल 150 मिलियन यूएस डॉलर भी दिया था, 150 मिलियन यूएस डॉलर।
ये दिया था केरल का जो रेजिलिएंट, केरल रेजिलिएंट प्रोग्राम है, ओके, उसके लिए, ठीक है, रेजिलिएंट केरल प्रोग्राम है। अगर कल, कल को नेचुरल डिजास्टर क्लाइमेट चेंज आता है तो उसके लिए राज्य को तैयार किया जाए और उसके पर्पज से यहाँ पर 150 मिलियन विश्व bank ने दिया है। इसके अलावा भी इसने 255.5 मिलियन और दिया था, 255.5 मिलियन, ओके। तो जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है उसमें जो एजुकेशन है उसे इंप्रूव करने के लिए, सरकारी, सरकारी संस्थानों में शिक्षा को बेहतर करने के लिए 255.5 मिलियन विश्व bank के द्वारा दिया गया। तो विश्व bank ने तीन दे दिए यहाँ पर। इसके अलावा एडीबी अभी न्यूज में रहा था, एशिया विकास bank, इसने 130 मिलियन यूएस डॉलर दिया है किसको, हिमाचल प्रदेश को। हॉर्टिकल्चर होता है ना, हॉर्टिकल्चर बागवानी, उसको प्रमोट करने के लिए, ओके। तो हिमाचल प्रदेश को हॉर्टिकल्चर बागवानी को प्रमोट करने के लिए 130 मिलियन यूएस डॉलर एशिया विकास bank के द्वारा दिया गया। एशिया विकास bank ने, एडीबी ने ही अभी बिहार में, ओके, बिहार में जो ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी है, ओके, उसके लिए यहां पर 295 मिलियन यूएस डॉलर दिया, 295 मिलियन यूएस डॉलर, ओके। तो बिहार को 295 मिलियन यूएस डॉलर दिया गया किस चीज के लिए, ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी को इंप्रूव करने के लिए। हिमाचल प्रदेश को हॉर्टिकल्चर को प्रमोट करने के लिए 130 मिलियन यूएस डॉलर दिया गया। वर्ल्ड bank ने सरकारी संस्थानों में एजुकेशन को इंप्रूव करने के लिए 255.5 मिलियन दिया है। वर्ल्ड bank ने 150 मिलियन दिया है केरल के लिए, केरल या रेजिलिएंट केरल प्रोग्राम के लिए। और फर्स्ट रोड सेफ्टी जो प्रोजेक्ट रहा है साउथ एशिया का dedicated first road safety project, उसके लिए बांग्लादेश को 358 मिलियन यूएस डॉलर विश्व bank के द्वारा दिए गए थे, ओके। नेक्स्ट यार, अब बढ़ते हैं आज की डिटेल्ड न्यूज की तरफ, ओके। जरा समझिएगा इस सेशन को जो पहली दफा जुड़े हैं, एमसीक्यूज खत्म, अब बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट और न्यूज जो है। अमित शाह साहब की बात करेंगे। इन्होंने वर्चुअली एक इनॉग्रेट किया river cruise restaurant, okay, river cruise restaurant in Ahmedabad. अभी आपको रिवर दिख रही है मेरे भाई, ये एक रेस्टोरेंट है, ये रिवर क्रूज रेस्टोरेंट है, इसको इनॉग्रेट किया गया अहमदाबाद में। इसका नाम क्या है? तो यूनियन मिनिस्टर अमित शाह इनका नाम है मेरे भाई, वैसे तो मैं शिप के नाम की बात कर रहा हूं। इन्होंने Akshar river cruise floating restaurant है, इसको इनॉग्रेट किया, ओके। क्या नाम है इसका? अक्षर नदी क्रूज फ्लोटिंग रेस्टोरेंट रहा है और साबरमती रिवर फ्रंट में इसको इनॉग्रेट किया गया। तो अहमदाबाद शहर साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है, तो साबरमती रिवर फ्रंट, यहां पर Akshar river cruise floating restaurant है, अमित शाह साहब के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। इसको Akshar travels, okay, Ahmedabad municipal corporation and मेरे दोस्त Sabarmati river front development corporation, इसके द्वारा इस रिवर क्रूज रेस्टोरेंट है इसको तैयार किया गया, एक ज्वाइंट वेंचर इन तीनों का। वैसे इस वाले पॉइंट को स्किप कर सकते हो। किसने इनॉग्रेट किया है, नाम क्या है, कहां पर इनॉग्रेट हुआ है, इतना इंपॉर्टेंट बनेगा, clear. Next, NCP leader Ajit Pawar, okay, अब इन्होंने एकनाथ शिंदे लेड जो शिवसेना है उसको ज्वाइन किया है और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के रूप में शपथ ली है। अब यार दोस्त ये कहने का मतलब है कि महाराष्ट्र में एक सीएम और दो डेप्यूटी सीएम होंगे, ओके। तो एक सीएम तो यहां पर एकनाथ शिंदे हो गए, चीफ मिनिस्टर। और जो डेप्यूटी सीएम उसमें एक तो देवेंद्र फडणवीस हो गए पूर्व मुख्यमंत्री, वो पूर्व अब वर्तमान के उप मुख्यमंत्री हैं। अब एक और उप मुख्यमंत्री आ गए यहाँ पर अजीत पवार। तो now the state will have two deputy chief minister, other deputy chief minister is BJP leader Devendra Fadnavis. Okay, अब राज्य में दो उप मुख्यमंत्री होंगे, दूसरे उप मुख्यमंत्री भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस हैं। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई हो गई, गवर्नर का नाम रमेश वैसे ही है और याद रख लेना। ओके क्लियर। नेक्स्ट यार, ये न्यूज में ना हमें दो तीन पॉइंट पहले पढ़ने हैं, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। ये वाले पॉइंट पढ़ने हैं हमें मेरे भाई। यूनिकॉर्न क्या होता है, गैजल्स क्या होता है, चीता क्या होता है। ओके, यूनिकॉर्न क्या है, गैजल्स क्या है, चीता क्या है। तो स्टार्टअप्स को यहां पर अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। एक का नाम यूनिकॉर्न दे दो। यूनिकॉर्न कौन सा होता है? जिसका वैल्यूएशन एक बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा का होता है। कोई भी स्टार्टअप 2000 के बाद जिसकी स्थापना हुई हो और उसका वैल्यूएशन अगर एक बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा का है तो उसको हम यूनिकॉर्न बोलते हैं। लेकिन कोई भी स्टार्टअप जो कि यूनिकॉर्न बन सकता है आने वाले तीन सालों में, ये उम्मीद है कि इन द नेक्स्ट थ्री ईयर जो इंडिया में ये स्टार्टअप है ये यूनिकॉर्न बन जाएगा, तो वो कहलाते हैं गैजल्स। ओके, आने वाले पांच सालों में मेरे भाई अगर कोई स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन जाएगा तो ये कहलाते हैं चीता। तो क्लियर हो गया यूनिकॉर्न क्या है, गैजल्स क्या है, चीता क्या है। तो यूनिकॉर्न वो जिसका वैल्यूएशन एक बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा का है, ऐसा स्टार्टअप जो आने वाले तीन सालों में यूनिकॉर्न बनेगा वो गैजल्स हो गया, और आने वाले पांच सालों में जो स्टार्टअप मेरे भाई यूनिकॉर्न बनेगा वो चीता हो गया। आई होप ये नई चीज आपको सीखने को आज मिली हो। अब इससे रिलेटेड एक इंडेक्स आया है, ओके, और उस इंडेक्स को हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने एएसके प्राइवेट वेल्थ के साथ मिलकर लॉन्च किया है। तो ये जो यूनिकॉर्न इंडेक्स है इसको हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने एएसके प्राइवेट हेल्थ के साथ मिलकर लॉन्च किया है। तो वही न्यूज है, ASK private health Hurun India future unicorn index 2023। इसमें इंडिया में 83 यूनिकॉर्न है 2022 के कंपैरिजन में मेरे दोस्त, मतलब यहां पर 23 में कम हो गए हैं। तो ये जो रिपोर्ट आई है इसमें बता रहे हैं कि पहले यूनिकॉर्न चौरासी थे, अब तिरासी यहां पर रहे हैं। ओके, तो according to this index India में 83 यूनिकॉर्न है एज अगेंस्ट 2022 इंडेक्स, और जो 96 चीता है एज कंपेयर्ड 70, मतलब एक साल पहले अगर इस डेटा को आप समझे तो ये कहना है कि एक साल पहले जो चीता थे वो 71 थे, वो 96 हो गए, और जो यूनिकॉर्न थे मेरे भाई वो 83 थे, वो 84 हो गए। ये कहने का मतलब है। अब बचा सिर्फ ये गैजल्स डेजल्स, उसको देख लेते हैं। अब ये जो गैजल्स की बात कर रहे हैं ये दोस्त 51 थे और 51 ही है। ओके, 51 थे 51 ही है। पॉइंट समझ में आया? ये जो इंडेक्स है, इंडेक्स क्या कह रहा है? ये कह रहा है चीता पहले इकहत्तर थे, छियानवे हो गए, यूनिकॉर्न जो तिरासी थे चौरासी हो गए, और ये गैजल्स जो इक्यावन थे वो इक्यावन ही बने रहे। ये इंडेक्स ऐसा यहां पर कह रहा है। Clear? Gazelles remain the same at 51 in 2023 2022। Done.
आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो ब्रजेंद्र नवनीत है, okay, WTO world trade organisation में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में जो इंडिया के एम्बेसडर हैं, उनका टेनर मेरे दोस्त एक्सटेंड कर दिया। ओके, तो जो ब्रजेंद्र नवनीत हैं वो डब्ल्यूटीओ में भारत के राजदूत के रूप में बने रहेंगे। ओके, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो tenure of Brajendra Navneet as a ambassador permanent representative to India to the World Trade Organization 9 महीने बढ़ाया गया। अच्छा जी, तो मार्च 31 2024 तक, ओके, 31 मार्च 2024 तक डब्ल्यूटीओ में जो भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, ओके, या फिर जो भारत के रिप्रेजेंटेटिव या एम्बेसडर हैं, उनका नाम है ब्रजेंद्र नवनीत। ओके, दूसरा इनका टेनर कितने महीने एक्सटेंड किया गया? 9 महीने। कब तक इनका टेनर, टेनर रहेगा? मार्च 31 2024 तक। डब्ल्यूटीओ उन्नीस सौ पचानवे में बना था, 1995 में। जिनेवा स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर है। नगोजी ओकोन्जो इवेला इसकी डायरेक्टर जनरल, जो कि नाइजीरिया से आती हैं, 7वीं नंबर की डायरेक्टर जनरल है। नाइजीरिया याद रख लेना, जिसकी कैपिटल अबूजा है, अबूजा। करेंसी यहां पर नायरा चलती है। मेंबर एक सौ चौरानवे है और जो वन सिक्सटी फोर्थ मेंबर है वो अफगानिस्तान है। एक सौ चौरानवे, एक सॉरी, एक सौ चौसठ मेंबर है और एक सौ चौसठ मेंबर में जो आखिरी है वो अफगानिस्तान बनता है। ठीक है भाइयों, नेक्स्ट देखो यार दोस्त, अमीरों के शौक है और अमीरों के शौक को पूरा करना यहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनीज का काम है। तो अभी एक अमीरों के शौक की वजह से, अ, उन्हीं के शौक की वजह से उनकी जान चली गई थी। हम लोगों ने देखा भी था कि एक शिप, अ, टाइटैनिक जो डूब चुका है उसको देखने के लिए कुछ अमीर लोग जाते हैं और मेरे दोस्त उनका देहांत हो जाता है। ओके, अब ऐसे में यहाँ पर, अ, अलग-अलग, अलग-अलग, अ, लोग अलग-अलग ट्रैवल करना चाहते हैं, कोई अंडर वाटर ट्रैवल करना चाहता है, कोई स्पेस में ट्रैवल करना चाहता है। तो यहाँ पर अब मेरे दोस्त अमीरों की इस, अ, <laughs> कह सकते हैं कि भागम भाग में हम स्पेस के बारे में भी समझने जा रहे हैं। ठीक है, आप लोगों ने एलॉन मस्क की कंपनी का नाम सुना होगा, आप लोगों ने मेरे भाई, अ, एक और है, ठीक है, अमीर है मेरे दोस्त, उनकी कंपनी के बारे में सुना होगा, अभी मैं आपको बताऊंगा आगे भी ये नाम लिखा हुआ है। ठीक है, तीसरी एक और कंपनी आ गई, इसका नाम है वर्जिन गैलेक्टिक। ओके, अब ये भी काम क्या कर रही है, कॉमर्शियली, मतलब जो लोग विजिट करना चाहते हैं, स्पेस घूमना चाहते हैं, उनको स्पेस में ले जा रही है। जहां तक मैं पढ़ रहा था, साढ़े चार लाख डॉलर एक व्यक्ति का यहाँ पर मेरे दोस्त मतलब टिकट लग रहा है। और इनके पास जो मतलब बुकिंग है ना, बुकिंग है मेरे भाई, वो 800 टोटल बुकिंग ऐसी है जो बैकलॉग चल रही है। मतलब 800 लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर इनको बोल चुके कि हमें जाना है, वो बुक कर चुके अपनी टिकट। ऐसा मतलब भागम भाग चल रही है। तो उसको जरा समझते हैं, कौन सा प्लेन का इस्तेमाल किया गया, कहां से वो गया था, कौन कौन व्यक्ति थे, क्या थे, वो सारी चीजें। बड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज है समझना। ये जो वर्जिन गैलेक्टिक है, ओके, वर्जिन गैलेक्टिक, इसका जो स्पेस प्लेन रहा इसका नाम था वीएसएस यूनिटी। इसमें बिठाकर इनको ले जाया गया था और इन्होंने इसने अपनी पहली जो कॉमर्शियल स्पेस फ्लाइट है वो पूरी कर ली है। ओके।
ठीक है, समझते हैं। तो रिचर्ड ब्रैनसन की एक कंपनी है जिसका नाम है वर्जिन, वर्जिन गैलेक्टिक, ओके, और इसने अपनी पहली कॉमर्शियल स्पेस फ्लाइट है वो पूरी करी है कॉल्ड गैलेक्टिक जीरो वन। इस स्पेस फ्लाइट को क्या नाम दिया? गैलेक्टिक जीरो वन। एक एक करके समझना। कंपनी का नाम क्या है जो कि मतलब इनको लेके गई थी, उसका नाम है वर्जिन गैलेक्टिक, ओके। ये किसकी कंपनी है? रिचर्ड ब्रैनसन की कंपनी है। अब इस कंपनी ने क्या किया, पानी के अंदर ले गया क्या मेरे भाई स्पेस में ले गया? तो ये कंपनी पहली कॉमर्शियल स्पेस फ्लाइट इसने अपनी पूरी की है, ओके। इसमें चार लोग थे और दो यहाँ पर पायलट रहे थे, वो गए थे। इसमें गैलेक्टिक जीरो वन इसका नाम है मिशन का, गैलेक्टिक जीरो वन, गैलेक्टिक जीरो वन, ओके। जो कॉमर्शियल स्पेस फ्लाइट रही थी उसका नाम है गैलेक्टिक जीरो वन। गैलेक्टिक जीरो वन में चार तो पैसेंजर रहे थे और दो पायलट रहे थे, ओके। चार पैसेंजर दो पायलट मिला के टोटल छह लोग हो गए। न्यू मैक्सिको से जो स्पोर्ट, स्पेस पोर्ट अमेरिका है, ओके, वहां से इसको फ्लैग ऑफ किया गया था, ओके। तो ये जो चार यात्री दो पायलट है, इनको लेकर एक गैलेक्टिक जीरो वन न्यू मैक्सिको में स्पेस पोर्ट अमेरिका से इसने उड़ान भरी थी। डन, क्लियर, आगे समझना। ये चार लोग हैं, तीन तो इसमें इटालियन है, ओके, तभी तो इटली का झंडा लेके हाथ में बैठे हुए हैं, ठीक है, बड़े खुश हो रहे हैं। देखो भगवान करे मेरे दोस्त ऐसे सारी फ्लाइट ही बढ़िया चलती रहे, पानी के नीचे भी और ये स्पेस में भी, ठीक है। बड़ा दुख होता है कि मतलब ये नए नए चीजें एक्सप्लोर हो रही हैं और उस एक्सप्लोर होने के दौरान किसी की अगर डेथ हो जाती है, ठीक है। बट मेरे दोस्त ये बढ़िया है यार, ठीक है, <clears throat> कुछ ना कुछ बेहतर ही होगा, क्योंकि इसमें, अ, इन्होंने लगभग तेरह एक्सपेरिमेंट भी किए थे, अलग-अलग एक्सपेरिमेंट भी किए थे, मतलब ये खाली हाल फिलहाल घूमने के लिए नहीं गए थे, कुछ एक्सपेरिमेंट करने भी गए थे, ओके। आइए जो वर्जिन गैलेक्टिक है is now among the aerospace companies, जिसमें इलॉन मस्क की स्पेस एक्स, जेफ बेजोस की कंपनी ब्लू ओरिजिन, मैं इसकी बात कर रहा था, ये स्किप हो रहा था। जेफ बेजोस की एक ब्लू ओरिजिन है और इलॉन मस्क की स्पेस एक्स है, जो कि अगर आप पैसे खर्च करके जाना चाहते हैं स्पेस में तो ये ले जाते हैं मेरे भाई। अब इसमें एक और यहाँ पर जुड़ गई है Virgin Galactic, okay, Virgin Galactic, clear है, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो चार है इनमें रीड कर सकते हो ये नाम। इटालियन एक एयरफोर्स कर्नल है, इनका नाम है वॉल्टर विलादेई, ओके। एक एंजेला लैंडोल्फी है, ओके। एक है यहाँ पर मेरे भाई ये पेंटालियोन कार्लुची और एक कॉलिन बेनेट, ये चार लोग गए थे यहाँ पर। तमिलनाडु, ये न्यूज और शानदार आ गई दोस्तों। तमिलनाडु ये इलेक्ट्रॉनिक्स के एक्सपोर्ट के मामले में, ओके, टॉप पर चल रहा है देश में। मतलब अगर हम बात करें सिर्फ तमिलनाडु की कि हमारे देश में कौन सा स्टेट है जो सबसे बेस्ट है एक्सपोर्ट करने में इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में, तो वो तमिलनाडु है। तो तमिलनाडु भारत के शीर्ष इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यातक के रूप में उभरा है, ओके। तो तमिलनाडु का जो इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट है वो नियरली ट्रिपल हो चुका है एक साल में, 5.37 बिलियन यूएस डॉलर। ये बात करें वित्तीय वर्ष 2022-23 की, इस बात को बड़े ध्यान से देखना। वित्तीय वर्ष 2022-23 जो फाइनेंशियल ईयर अभी क्लोज हुआ है उसमें कह रहे हैं कि 21-22 के कंपैरिजन में जो हमारा एक्सपोर्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स का जो एक्सपोर्ट है वो यहां पर थ्री एक्स हो गया, ओके, ट्रिपल हो गया है। और कितना हुआ है, 5.37 बिलियन यूएस डॉलर है, 5.37 बिलियन यूएस डॉलर। यूं सवाल आ सकता है कि 5.37 बिलियन यूएस डॉलर के साथ किस स्टेट का इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट है जो कि मेरे दोस्त टॉप पर है, तो वो मतलब कौन सा स्टेट इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट में टॉप पर है, तो वो तमिलनाडु रहा है। अब ये दोस्त पिछले साल किस नंबर पे था? चौथे नंबर पे था, 21-22 में ये चौथे नंबर पे था, 22-23 में पहले नंबर पर आ गया है। डन। अब जरा इसको और थोड़ा समझते हैं। तमिलनाडु यहां पर देखना जरा, 5.37 के साथ पहले पे, उसके बाद उत्तर प्रदेश दूसरे पे, तीसरे पे कर्नाटक और चौथे पे महाराष्ट्र। तो पहला दूसरा तीसरा तो एटलीस्ट पकड़ के चलोगे, ठीक है। तो पहले पे तमिलनाडु है, दूसरे पे उत्तर प्रदेश, तीसरे पे कर्नाटक है। किस चीज में ये टॉप पर है? तो यार दोस्त ये देश में जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उसके, उसको बेचने के मामले में, विदेशों में एक्सपोर्ट के मामले में। अब ये यहां पर इन्होंने एक पॉइंट बड़ा शानदार लिखा है कि जो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है, इंडिया का जो एक्सपोर्ट है उसमें कितना परसेंट शेयर किस स्टेट का है। तो टोटल इंडिया के एक्सपोर्ट में 22.83% शेयर जो है वो तमिलनाडु का है। उत्तर प्रदेश का 20.85% है जिसके साथ वो दूसरे नंबर पर रहा। कर्नाटक का 19.22% है और महाराष्ट्र का 11.41। ये किसका परसेंट बात हो रही है, दिमाग में सेट हो रहा है। ये जो इंडिया का टोटल एक्सपोर्ट, अगर इंडिया 100 एक्सपोर्ट कर रहा है तो उसमें 22.83 जो एक्सपोर्ट वो तमिलनाडु की तरफ से हो रहा है, ठीक है। इंडिया अगर 100 कर रहा है तो उसमें उत्तर प्रदेश की तरफ से इतना हो रहा है, कर्नाटक की तरफ से इतना और महाराष्ट्र की तरफ से इतना। तो ये क्लियर होना चाहिए मेरे भाई, कौन सा स्टेट पहले पे, दूसरे पे, तीसरे पे रहा है। ओके, टोटल कितना इन्होंने एक्सपोर्ट किया है वो सारे पॉइंट आपके क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तमिलनाडु टॉप पर बना हुआ है। ये डेटा एक आप रीड कर सकते हैं कि ये 20-21 में इतना शेयर था, बढ़कर वो इतना यहां पर हो चुका है। ओके, तमिलनाडु, तमिलनाडु में 15 लीडिंग इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर है, उसमें फॉक्सकॉन भी है, टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स है। मतलब तमिलनाडु राज्य में 15 लीडिंग जो इलेक्ट्रॉनिक्स है अब उनका घर है मेरे भाई, Foxconn, Tata electronics, Solcom and Pegatron. Okay, ये न्यूज बहुत बढ़िया है दोस्तों। जैसे पिताजी ने आपको कोई टास्क दिया है, पिताजी आपको कहते हैं कि बेटा मैं शाम को आऊंगा, एक काम करियो, ये वाले सारे काम करके रखना। ओके, अब पिताजी आए, पिताजी क्या कहेंगे, पूछेंगे कि नहीं पूछेंगे, बेटा तूने ये काम किया कि नहीं किया, बेटा तूने ये वाला काम किया कि नहीं किया, बेटा तूने ये वाला काम किया कि नहीं किया, पीछे पूछेंगे नहीं पूछेंगे सर, ऑब्वियसली पूछेंगे। तो ऐसे में यहां पर मेरे दोस्त देश में पिताजी का किरदार कौन निभा रहा है, मोदी जी निभा रहे हैं। अब मोदी जी कहते हैं कि जो राज्य और केंद्र मिलकर जो भी मेरे दोस्त प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट कर रहे हैं, अब उसमें कितनी ग्रोथ हुई है, कितना आज हमने वो प्रोजेक्ट है उसको एग्जीक्यूट किया, उसमें कितनी ग्रोथ हुई है, अब इसकी बात कौन करेगा। तो प्रगति एक मीटिंग होती है, उसमें यही बात की जाती है कि ये जो प्रोजेक्ट है ये किस लेवल पे एग्जीक्यूट हो रहे हैं और किस कहां तक पहुंचे हैं। तो प्रगति का फोर्टी फर्स्ट एडिशन रहा था और नरेंद्र मोदी जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। पहले तो प्रगति समझा देता हूं, प्रगति है क्या। प्रगति मेरे दोस्त एक इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है। इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन को, इंफॉर्मेशन साझा करने के लिए और एक दूसरे से बातचीत करने के लिए एक प्लेटफॉर्म है। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है जो पीएमओ के अंतर्गत है। ये जितने भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट होते हैं उनको रिव्यू और मॉनिटर करने का काम करता है, रिव्यू और मॉनिटर करने का काम करता है।
प्रगति की फुल फॉर्म है proactive governance and timely implementation. 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। इसके तीन चीफ या तीन मेन एम है। एक तो प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट कराना, प्रोजेक्ट की मॉनिटरिंग करना, क्या कैसे प्रोजेक्ट चल रहा है मेरे दोस्त, और तीसरा यहाँ पर जो समस्याएं हैं उनका निवारण करना, जो भी ग्रीवियंसेस हैं उनका रिड्रेसल करना, समस्याओं का निवारण करना। तो प्रगति की फुल फॉर्म क्लियर है, प्रगति का पर्पस क्लियर है, प्रगति कब लॉन्च हुआ था वो क्लियर है, और प्रगति की जो मीटिंग हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोदी जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। ओके, ये जो प्रगति इसमें अभी तक 328 प्रोजेक्ट हैं जिनकी टोटल कॉस्ट 15.82 लाख करोड़ है, इनको रिव्यू किया जा चुका है। तो इस प्रगति बैठकों के दौरान लगभग इतने लाख करोड़ के कुल लागत वाले 328 परियोजना इनकी समीक्षा की जा चुकी है। आई होप क्लियर होगा। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्री रहा, ऑस्ट्रेलियन नहीं Austrian, okay, Austrian grand prix रहा 2023, मैक्स वर्स्टापेन ने जीत लिया है। तो इस सीजन की मेरे दोस्त 9 में से इनकी ये 7वीं जीत रही है और लगातार 5वीं रही है। मैक्स वर्स्टापेन ने रेडबुल रिंग को मेरे भाई डोमिनेट किया और ये फिफ्थ सक्सेसिव फार्मूला 1 विक्ट्री इनकी सीजन की, लगातार पांचवी, लगातार पांचवी। मैक्स वर्स्टापेन 1 2 3 4 5 6 7, एक भी पढ़ना नहीं है हमें, एक भी नहीं पढ़ना, काट दो इसे भाई। जीतने वाले सिर्फ 2 हैं, जीतने वाले पूरे साल में सिर्फ 2 हैं। तो जो सबसे छोटा है मेरे भाई, सबसे छोटा मतलब कि इन दोनों में जो कम जीता है सिर्फ उसको पढ़ लो, बाकी जितना भी ऑप्शन में मिलेगा मैक्स वर्स्टापेन टिक मार देना। सर्जियो पेरेज, सर्जियो पेरेज आपको एक नाम याद रखना है, इसने अजरबैजान और सऊदी अरब ग्रैंड प्री जीता। इसके अलावा जो भी आए, अजरबैजान सऊदी अरब ग्रैंड प्री के अलावा अगर कोई और क्वेश्चन पूछ रहा है, टिक किसका लगाओगे? मैं यस, मैक्स वर्स्टापेन का। ओके, मैक्स वर्स्टापेन भी रेडबुल टीम से, ये भी रेडबुल टीम से, तो अलग से कुछ अलग पढ़ना नहीं पड़ेगा। सर्जियो पेरेज की कंट्री मैक्सिको याद रखना और मैक्स वर्स्टापेन की कंट्री नीदरलैंड याद रखना। ठीक है भाइयों, डन, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। नीरज चोपड़ा, शानदार न्यूज है मेरे दोस्तों, back to back sports related news है। ठीक है, इस डायमंड लीग जो टाइटल रहा है वो लॉजेन में रहा था। ओके, स्विट्जरलैंड के लॉजेन में नीरज चोपड़ा, इन्होंने लगातार दूसरा डायमंड लीग खिताब अपने नाम किया, लगातार दूसरा डायमंड लीग खिताब। तो ओलंपिक के चैंपियन नीरज चोपड़ा, ओके, इन्होंने डायमंड लीग टाइटल अपने नाम किया, सेकंड कॉन्जिक्यूटिव टाइम रहा था, लगातार दूसरी बार ये रहा था। और कितने के मीटर के थ्रो के साथ मेरे दोस्त, 87.66 मीटर तक इन्होंने भाला फेंका था। ये जरूर याद रखना, 87.66 मीटर तक इन्होंने भाला फेंका था। ओके, इन्होंने ये season opening diamond league Doha में 5 मई को जीती थी, फोर्थ कैरियर बेस्ट थ्रो ऑफ 88.67 मीटर। मतलब उन्होंने 5 मई को दोहा में अपने कैरियर के चौथे सर्वश्रेष्ठ 88.67 मीटर के थ्रो के साथ सीजन ओपनिंग डायमंड लीग जीती थी। अब यहां पर मेरे दोस्त डायमंड लीग टाइटल दूसरा जीत लिया है 87.66 मीटर थ्रो के साथ। ये दोनों पॉइंट क्लियर होने चाहिए। जर्मनी के जूलियन वेबर ये दूसरे नंबर पर रहे थे और दोस्त जैकूब, जैकूब दोस्त ये सेज रिपब्लिक के ही तीसरे नंबर पर रहे थे। मतलब ये जो डायमंड लीग रही इसमें पहले पे नीरज चोपड़ा, फिर दूसरे पे जर्मनी के जूलियन रहे और तीसरे नंबर पे सेज रिपब्लिक चेक गणराज्य के जैकूब रहे थे, जैकूब रहे थे। ओके, तो ये रीड कर सकते हो, ठीक है।
टीम पूछी जा चुकी है यार फॉर्मूला वन रेस में, कंट्री पूछी जा चुकी है। नेक्स्ट यार, यूकी भामरी, यूकी भामरी इन्होंने एटीपी डबल टाइटल अपने जीता है स्पेन। ये न्यूज ना, ये एक न्यूज ये वाली ऐसी है जो निश्चित निश्चित आनी आनी एग्जाम में मेरे भाई। ओके, ये मैक्स वर्स्टापेन वाली अक्सर हम लोग ना स्किप कर देते हैं स्पोर्ट्स रिलेटेड न्यूज को, बट ये मैक्स वर्स्टापेन में टीम पूछी गई थी, सोचो रेड बुल है, इस तरीके से टीम पूछी गई थी, कंट्री पूछी गई थी। ओके, तो ये और, और टिपिकल बनाने के लिए पूछ सकता है लगातार कौन सी सीजन की जीत रही है, पूछ सकता है इस साल की मिलाकर अभी तक इनके ओवरऑल की कैरियर की कौन सी जीत रही है, ठीक है, समझ रहे हो, रेड बुल के लिए की कौन सी जीत रही है। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनाने के लिए तो कैसे भी फ्रेम कर सकता है, बट जो बेसिक क्वेश्चन है वो इस तरीके से आते हैं और थोड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्वेश्चन आएंगे जो मैंने पूछे वो उस तरीके से पूछ सकता है। ओके, एटीपी डबल्स टाइटल रहा था मलोर्का स्पेन में, ओके, और यूकी भामरी ने जीता है। अब इनका जो डबल्स का प्लेयर है वो किस देश का है, इन्होंने किसको हराया वो समझ लेते हैं। तो इंडिया के यूकी भामरी, इनका ये एटीपी वर्ल्ड टूर रहा पहला, इनका ये टाइटल रहा है, डबल्स ट्रॉफी रही है और ये डबल्स ट्रॉफी रही थी मलोर्का चैंपियनशिप में। चैंपियनशिप का याद रखना नाम मलोर्का चैंपियनशिप, मेलोर्का चैंपियनशिप। और इसमें इनके जो पार्टनर रहे थे वो साउथ अफ्रीकन पार्टनर रहे थे लॉयड हैरिस। ओके, तो मलोर्का चैंपियनशिप रही थी स्पेन में, मलोर्का चैंपियनशिप रही स्पेन में, जीता कौन? यूकी भामरी। यूकी भामरी ने मेंस डबल जीता है, तो ऐसे में पार्टनर की जरूरत है। पार्टनर कौन है? साउथ अफ्रीका का एक खिलाड़ी, South Africa partner Lloyd Harris. तो साउथ अफ्रीका के पार्टनर लॉयड हैरिस के साथ स्पेन में आयोजित मलोर्का चैंपियनशिप इनके द्वारा जीती गई यूकी भामरी के द्वारा, और इनका ये पहला टाइटल रहा था एटीपी वर्ल्ड टूर में। इन्होंने जिनको हराया वो इंडो साउथ अफ्रीकन प्लेयर रहे थे, मतलब ये सॉरी इंडो साउथ अफ्रीका नहीं, डच ऑस्ट्रियन प्लेयर रहे थे, डच ऑस्ट्रियन प्लेयर, इनका नाम था रॉबिन हेसे और फिलिप ऑसवाल्ड। ओके, तो रॉबिन और ऑसवाल्ड को हराकर इन्होंने टाइटल अपने नाम किया था। डन, क्लियर है? आज वॉरियर प्रो में क्लास होगी। हाँ जी, आज क्लास है मेरे भाई वॉरियर प्रो में। नेक्स्ट, ये न्यूज और शानदार है। इंडिया का जो जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन है जून महीने में वो 12% बढ़ चुका है। यहां से क्वेश्चन किस तरीके से आता है वो समझना यार आप। इंडिया का जो जीएसटी कलेक्शन है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, हर महीने हम लोग डेटा इसका पढ़ते हैं। तो ये कह रहे हैं कि जो पिछला, पिछला महीना रहा था जून 2022, ओके, और जून 2023, इसको कंपेयर कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि 22 के कंपैरिजन में 23 में यहां पर ईयर ऑन ईयर जो ग्रोथ देखने को मिली वो 12% देखने को मिली है, और जून 2023 में इट वाज 6.1.61 लाख करोड़, ओके, 1.61 लाख करोड़, क्लियर, ओके, 1.61 लाख करोड़। अब समझना, वित्त मंत्रालय की तरफ से ये इंफॉर्मेशन आती है, फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, कि ग्रॉस जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन जो जून महीने में रहा है 1,61,497 करोड़ रुपए रहा है, 1,61,497 करोड़ रुपए, 12% की ग्रोथ यहां पर देखने को मिली है। अप्रैल 2023 वो मतलब अभी तक अगर जीएसटी जब से इंप्लीमेंट हुआ है उसके अगर अभी तक की इतिहास की बात कर ले, अभी तक सबसे ज्यादा जीएसटी कलेक्शन किसी महीने में आया है तो वो रहा था 1.87 लाख करोड़ अप्रैल महीने में। हाईएस्ट 1.87 लाख करोड़ रहा था अप्रैल महीने में। ओके, जबकि इनडायरेक्ट टैक्सेस जो कलेक्ट हुए मई महीने में वो थे एक लाख सत्तावन हजार नब्बे। ओवरऑल इनडायरेक्ट टैक्स की बात करें एक लाख सत्तावन हजार नब्बे करोड़ रुपए मेरे भाई कलेक्ट हुआ। तो इसको याद देखो, इस, इस वाली लाइन को छोड़ो, आप इतना याद रखो कि जो रिकॉर्ड जीएसटी कलेक्शन रहा था वो 1.87 लाख करोड़ रहा था अप्रैल महीने में, और जून महीने में जीएसटी कलेक्शन एक इकसठ चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए रहा है, 161। ओके, मंथली जीएसटी जो रेवेन्यू है ये पंद्रहवा लगातार महीना है, फिफ्टींथ मतलब पंद्रहवा महीना है ये जून 2023, जब 1.4 लाख करोड़ को क्रॉस करा, मतलब कम से कम पिछले 15 महीनों में 1.4 लाख करोड़ तो जीएसटी आया है हर महीने मिला के, ठीक है, हर महीने, इस महीने 1.4, इस महीने 1.4, एटलीस्ट इतना रहा होगा। और अब तक महीने जोड़ दो लगातार 15 महीने हैं जबकि 1.4 लाख करोड़ से ज्यादा जीएसटी कलेक्शन देखने को मिल रहा है। तो इस पॉइंट को जरा समझना। पहली लाइन में मैंने ये बताया कि जून में 2023 में जून 2022 के कंपैरिजन में कितनी ग्रोथ रही, 12%, ठीक है, 12% ग्रोथ रही। फिर इसी लाइन में हम लोगों ने पढ़ा कि जीएसटी कलेक्शन जून में कितना हुआ, 161497 करोड़। ओके, तीसरा पॉइंट हमें याद रखना, अप्रैल में कितना रहा था, 1.87 लाख करोड़। बात खत्म। चौथा पॉइंट हमारे लिए क्लियर हो गया कि लगातार कौन सा महीना है जब 1.4 लाख करोड़ से ज्यादा है, तो ये लगातार 15वां महीना है। ओके, और 1.6 लाख करोड़ का ये चौथी दफा है मेरे दोस्त जब से जीएसटी लागू हुआ है, जब 1.6 लाख करोड़ से ज्यादा रहा है। आई होप यार क्लियर होगा। ओके, डेटाबेस से थोड़ा मामला फंसेगा इसलिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, ठीक है। ये थोड़ा डेटा यहां पर इन्होंने दिया है, कंपैरिजन किया है कि कितना कितना कलेक्शन रहा। जून महीने में 161 है, मई महीने में 157, 157090 करोड़ रहा था, और अप्रैल महीने की बात कर लेते हैं मेरे भाई तो इसमें रहा था 187, 187035। तो एटलीस्ट पिछले तीन महीने तो हम लोग पढ़ के चलते हैं। तो पिछले तीन महीनों 187035 करोड़ रहा अप्रैल में, मई महीने में ए 157090 करोड़ रहा था, और जून महीने में मेरे भाई 161497 करोड़ रहा है। तो ये अप्रैल, मई और जून, आई होप तीनों महीने क्लियर होंगे। ओके, नेक्स्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन, जो आज आप छोटे से छोटा ट्रांजैक्शन करते हो, किसी के साथ घूमने के लिए गए, किसी को चॉकलेट दे रहे हो मेरे भाई, गिफ्ट कर रहे हो, क्या कर रहे हो, यूपीआई, ठीक है। किसी को कहीं घुमाने के लिए ले जा रहे हो, बाइक में पेट्रोल डलवा रहे हो, आज क्या कर रहे हो, यूपीआई कर रहे हो। छोटे से छोटे बड़े से बड़ा ट्रांजैक्शन मेरे दोस्त, किसी को मेरे दोस्त कोई गिफ्ट दे रहे हो, ठीक है, टेडी दे रहे हो, तो उसके लिए क्या कर रहे हो, यूपीआई कर रहे हो खरीदने के लिए। हर जगह UPI, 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 UPI. जब यूपीआई ट्रांजैक्शन हो रहे तो यूपीआई ट्रांजैक्शन कहीं ना कहीं वॉल्यूम में और अमाउंट में हमें पढ़ने पड़ेंगे। वॉल्यूम मतलब कि किसी पर्टिकुलर महीने में, जून महीने की बात कर रहा हूं, जून महीने में वॉल्यूम कितना रहा और वैल्यू कितनी रही है। वॉल्यूम मतलब एक ट्रांजैक्शन, दो ट्रांजैक्शन, तीन ट्रांजैक्शन, चार ट्रांजैक्शन, भाई पांच ट्रांजैक्शन, कितने ट्रांजैक्शन हुए पूरे महीने में, उन ट्रांजैक्शन का अमाउंट कितना रहा था, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, पांच करोड़, दस करोड़, वो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। न्यूज ये है कि जो यूपीआई ट्रांजैक्शन है जून महीने में, उसमें 0.9% की कमी देखने को मिली है मई के कंपैरिजन में। ये कह रहे हैं कि पिछले महीने के कंपैरिजन में इस बार हमें कितने की कमी देखने को मिली है, 0.9% की। तो जो ट्रांजैक्शन रहे थे यूपीआई के माध्यम से, okay, unified payment interface network के माध्यम से, उसमें 0.9% की कमी देखने को मिली in terms of volume and value. Okay, जहाँ मई महीने में सबसे हाई रहा था, मई महीने में टॉप पे था, पीक पे था, वहीं जून महीने आते आते ये मेरे दोस्त वॉल्यूम और वैल्यू के कॉन्टेक्स्ट में 0.9% कम रहा है। अब ये देखो दोस्त, अप्रैल महीने में यूपीआई कितना था, लास्ट में जरा कॉर्नर में जाओ, ये अप्रैल महीने में यूपीआई कितना रहा था, यूपीआई ट्रांजैक्शन 889 करोड़ ट्रांजैक्शन थे, मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूं, ठीक है, 889 करोड़ ट्रांजैक्शन थे। कितनी वैल्यू के ये ट्रांजैक्शन थे, 14.07 लाख करोड़ के रहे थे। मई महीने में जो ट्रांजैक्शन थे वो 941 ट्रांजैक्शन थे, 941 करोड़ ट्रांजैक्शन, एक ट्रांजैक्शन दो ट्रांजैक्शन वॉल्यूम, और कितने के रहे थे, 14.89 लाख करोड़ के। वही कह रहे कि मेरे दोस्त हाईएस्ट रहा था। और अब यहां पर जून महीने में 0.9% की गिरावट देखने को मिली, इधर भी और इधर भी, और जो ट्रांजैक्शन रहे वो 933 करोड़ ट्रांजैक्शन रहे थे, 933 करोड़ यहां पर ट्रांजैक्शन रहे थे, और उनका जो अमाउंट रहा था वो 14.75 लाख करोड़ रहा था as per NPCI, National Payment Corporation of India. Clear है भाइयों? इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी GA by ashish Gautam at the rate करके ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है, जीए बाय ashish gautam, इसको ज्वाइन कर लेना मेरे भाई। इसमें आपको 43,000 से ज्यादा स्टूडेंट मिलेंगे, इसमें पीडीएफ मिलेगा। क्लियर हो गया आपका? हो गया। क्वेश्चन कैसा आएगा एग्जाम में? क्वेश्चन आएगा पहला तो यार दोस्त ये बताइए कि जून महीने में जो यूपीआई है उसमें कितने की गिरावट देखने को मिली वॉल्यूम और वैल्यू के कॉन्टेक्स्ट में, 0.9% की। डेटा किसने जारी किया? एनपीसीआई ने। टोटल नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन कितने रहे थे जून महीने में? 933 करोड़, 933 करोड़। कितने के ट्रांजैक्शन रहे थे? तो 14.75 लाख करोड़ के ये ट्रांजैक्शन रहे थे। ठीक है, बस इतना, इतना पढ़ना। Okay, number of transaction was higher 59% up and अब ये और पिछले साल के जून से कंपैरिजन कर रहे हैं, ये रीड कर लेना ये वाला पॉइंट। ओके, ये न्यूज समझते हैं, मतलब ये जो बैक टू बैक तीन न्यूज आई है ना दोस्तों, ये तीनों ही एग्जाम का क्वेश्चन है, GST related data, UPI related data. अब मैं तीसरा बता रहा हूं, as per Reserve Bank of India data आया है, आरबीआई के अनुसार इंडिया का जो एक्सटर्नल डेट है, ओके, एक्सटर्नल डेट है, बाहरी ऋण है, ये कितना हो चुका है। तो जो एक्सटर्नल डेट है ये मार्च 2023 के अंत तक, यानी कि ये कह रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर 22-23 में जो इंडिया का एक्सटर्नल डेट है, ओके, एक्सटर्नल डेट मेरे दोस्त, ये कितना रहा है? ये रहा है 624.7 बिलियन यूएस डॉलर। ठीक है, 624.7 बिलियन यूएस डॉलर। कुछ लोग कहेंगे अरे सर इतना हाई फाई क्यों पढ़ा रहे हो यार। मेरे भाई एक बात समझना, यहां अगर मैं तालियां बटोर लूं और एग्जाम में गालियां बटोर लूं तो अच्छा लगेगा नहीं ना। यहाँ गालियां बटोर लेते हैं, वहां तालियां बटोर लेंगे। कहने का मतलब सिंपल सा है, जो एग्जाम में आता है अगर वही पढ़े हम लोग तो ज्यादा बेहतर है। सिर्फ खुद को संतुष्ट करने के लिए कि मैं पढ़ रहा हूं और मैं पढ़ा रहा हूं, मैं सिर्फ न्यूज आपको easy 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 one liner पढ़ाता रहूं, काम नहीं चलेगा।
डेटाबेस news आपको फंसाएगी, इस बात को मानिएगा। और अगर आप वो नहीं पढ़ोगे जो एग्जाम में आ रहा है तो निश्चित तौर पे आप जानते हो क्या होने वाला है। तो मेरी बस आपसे इतनी गुजारिश रहेगी कि अगर news अच्छी है तो उसकी रिस्पेक्ट करिए, ओके, उसकी रिस्पेक्ट करिए और समय दीजिए। अदरवाइज वन लाइनर की आपको आदत पड़ी हुई, इजी की आपको आदत पड़ी हुई, आसान आपको, आप इजीली चीजों को जो अडॉप्ट कर लेते हो ना वो आपको अच्छी लगने लगती है। थोड़ा भी कहीं पे मामला फंसेगा नेक्स्ट लेवल जाने का, वहां पर लोग हाथ खींचते हैं। प्लीज यार थोड़ा समय दीजिए, चीजों में कैसे इंटरेस्ट नहीं आएगा। आज पढ़ रहे हैं, फिर कल पढ़ेंगे, दोबारा रिवीजन करेंगे MCQ में, तब और पढ़ेंगे, फिर नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे, फिर और पढ़ेंगे बेहतर। तो यार दोस्त चीजें कनेक्ट तब होती हैं जब आप थोड़ा समय देते हो, ओके। समय नहीं दोगे तो चीजें कनेक्ट नहीं हो पाएंगी। तो प्लीज गुजारिश है थोड़ा समय दीजिए, ओके। क्लियर है, समझ रहे मेरी बात को? हैप्पी गुरु पूर्णिमा, शुक्रिया मेरे भाई, ठीक है। अब यहां पर प्लीज फोकस करिए कंटेंट पे। 2022-23 में जो इंडिया का एक्सटर्नल डेट है वो 624 पॉइंट, कंप्लीट फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा हूं, 624.7 बिलियन यूएस डॉलर रहा है। तो इंडिया का जो, जो ये एक्सटर्नल डेट है इसमें कमी देखने को मिली, बहुत ज्यादा कमी देखने को नहीं मिली, मार्जिन कमी देखने को मिली। देखो समझना क्या है, ये कह रहे हैं यहां पर कि जो as per Reserve Bank of India RBI data, जो गवर्नमेंट का एक्सटर्नल डेट है, ओके, एक्सटर्नल डेट वो 624.7 बिलियन यूएस डॉलर रहा है, ओके। और कितना रहा है दोस्त ये 22 के कंपैरिजन में, ओके, ये है 22-23 और 21-22 के कंपैरिजन में, ठीक है। आरबीआई के अनुसार 21-22 में जो एक्सटर्नल डेट रहा था वो रहा था आपका six one nine, six one nine point one billion US dollar, okay. इस डेटा को समझते हैं। रिजर्व bank ऑफ इंडिया कह रहा है कि 21-22 फाइनेंशियल ईयर रहा, उसमें आरबीआई का एक्सटर्नल डेट जो बाहर से ऋण लिया गया वो 619.1 बिलियन था, और वही आरबीआई का एक्सटर्नल डेट 22-23 फाइनेंशियल ईयर जो क्लोज हुआ इसमें 642.7 बिलियन रहा है। तो लगभग कितने की कमी देखने को यहां पर मिली है मेरे भाई? 624 है, 624, ओके। यहां पर कमी देखने को मिली है दोस्त 5.6 बिलियन की, 5.6 बिलियन यूएस डॉलर की। बस दो लाइन में हमारी पूरी news खत्म हो गई। 21-22 में आरबीआई का एक्सटर्नल डेट 619 था, 22-23 में 624 हो गया। कितने की गिरावट देखने को मिली है? 5.6 बिलियन की। बात खत्म यार, सिंपल सी news है। लैंग्वेज में कॉम्प्लिकेटेड लग रही थी, डायग्राम से पढ़ तो सिंपल हो गया। इतना डेट था 21-22 में, इतना डेट था 22-23 में, कितना डेट था 619 था, 624 हो गया। अब कितने की कमी देखने को मिली है इस बार? मार्जिनल कमी देखने को मिली, 5.6 बिलियन यूएस डॉलर की कमी देखने को मिली। सिंपल है मेरे भाई, ओके। इसके अलावा दूसरा पॉइंट एक और यहां पर आता है आरबीआई का डेटा, इसमें बोलते हैं ये डेट टू जीडीपी रेशियो के, या क्या बोलते हैं बेटा भाई, डेट टू जीडीपी रेशियो। अब ये जो डेट टू जीडीपी रेशियो, इसमें क्या हुआ है, ये जो डेट टू जीडीपी रेशियो ये भी कम हुआ है, ओके। जो डेट जीडीपी का मेरे भाई डेट कितना है उस रेशियो में भी कमी देखने को मिली है। कितनी कमी देखने को मिली समझना, जो external debt to GDP ratio है वो 18.9% था 22-23 में, और उससे पिछली साल मेरे भाई ये कितना था 20%। तो जो external debt to GDP ratio जो कि मेरे दोस्त आपका 20% था 21-22 में, वो 22-23 में कितना हो गया मेरे दोस्त 18.9%। यही एग्जाम का क्वेश्चन आएगा।
मैंने एक रिपोर्ट कराई थी आपको, उसका नाम है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। इतनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, हर साल वहां से एक से दो क्वेश्चन आते हैं। सोचो जिस जगह से मुझे पता है कि एक से दो क्वेश्चन आते हैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट से, वो मैंने डिटेल में अलग से एक सेशन में पढ़ाई, 15 से 20 मिनट का सेशन लिया, उसको मात्र 11,000 बच्चों ने देखा है। आपसे गुजारिश रहेगी मेरे भाई, मेरे लिए नहीं अपने लिए उस सेशन को जरूर देखो। नेक्स्ट लेवल सेशन है, नेक्स्ट लेवल उसमें टर्म्स यूज किए गए हैं, डेटा रिलेटेड न्यूज है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट एफएसआर कौन रिलीज करता है, ये क्वेश्चन मेरे तो ssc तक में पूछा जाता है, ठीक है। आरबीआई इशू कर रहा है, ओके, कौन सा एडिशन रहा इस साल, क्या क्या पॉइंट है उसमें, एक बार प्लीज जाकर देखिए मेरे भाई, okay. Next, housing development finance corporation का मर्जर एचडीएफसी bank में हुआ है। मतलब ये कह रहे हैं कि एचडीएफसी जो कि इंडिया की नंबर 1 होम लोन कंपनी है, और दोस्त इंडिया की नंबर 1 जो प्राइवेट सेक्टर bank है एचडीएफसी, तो एक होम लोन कंपनी का एक bank में मर्जर हो गया है। अब जो इस कंपनी के जो एम्प्लॉय होंगे अब किस नाम से जाने जाएंगे, एचडीएफसी bank के एम्प्लॉय के नाम से जाने जाएंगे, ओके। तो मर्जर बिटवीन एचडीएफसी यानी housing development finance corporation limited HDFC bank, ये कब से लागू हुआ है, तो 1 जुलाई 2023 से। ये डेट इंपॉर्टेंट बनेगी, 1 जुलाई 2023 से ये मर्जर लागू हुआ है। इस मर्जर के बाद ये वर्ल्ड का फोर्थ बिगेस्ट bank बन गया बाय मार्केट वैल्यू। पहले पे जेपी मॉर्गन, दूसरे पे आईसीबीसी, तीसरे पे bank ऑफ अमेरिका। पहले पे जेपी मॉर्गन, दूसरे पे आईसीबीसी, तीसरे पे bank ऑफ अमेरिका रहा है, ओके। ऑल एम्प्लॉय जो एचडीएफसी के हैं अब वो एचडीएफसी bank एम्प्लॉय कहलाएंगे। Clear, done. Next, post merger जो एचडीएफसी bank की सब्सिडरीज रहेंगी वो ये सारी देख लीजिए, ये सब सब्सिडरी अब एचडीएफसी bank की रहने वाली है, ओके। नेक्स्ट, तो ये रहा ओवरऑल सेशन। आई होप यार क्लियर रहा होगा। मैं अपनी तरफ से अपना शत प्रतिशत आपको दे रहा हूं, बस जरूरत यह है कि आप अपनी तरफ से अपना शत प्रतिशत दीजिए मेरे भाई, ओके। इस सेशन में जुड़िए। इस सेशन के अलावा आप मेरे एक वॉरियर प्रो बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी बिल्कुल बिगिनर हैं, जिनको financial awareness, current affair, static GK मेरे भाई कवर करना है, तो उनसे मेरी गुजारिश रहेगी कि आप मेरे वॉरियर प्रो बैच को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसमें आपको सारी क्लासेस मिलेंगी। ये आपको विद 12 मंथ वैलिडिटी 1496 का आपको ये बैच मिलता है, ओके। इसमें आपको 5 बैचेस मिलते हैं, complete monthly current affairs, weekly MCQ, warrior 1.0, 2.0 financial awareness के बैच है, ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला फाइनेंशियल अवेयरनेस का। इस बैच को लीजिए जिनका target RRB, PO clerk, IBPS clerk है, एटलीस्ट या फाइनेंशियल अवेयरनेस तो कंप्लीट कर लीजिए अभी बैठ के, okay. At least financial awareness complete कर लीजिए। आपके लिए 6 महीने इंपॉर्टेंट बनेंगे, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये 6 महीने के Current Affairs आपको पढ़ के चलने हैं। तो राइट नाउ आप मेरे दोस्त अभी जुलाई पर हो, तो आपको सिर्फ ये 3 महीने बैकलॉग अपना कंप्लीट करना पड़ेगा, अप्रैल मई जून का, ओके। तो ये आप यहाँ से वीकली एमसीक्यू से मंथली Current Affairs से कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो कोशिश ये करिए कि किस तरीके से आप अपनी प्लानिंग कर सकते हैं उसको लिखने की, ओके। लिखिए मेरे भाई पूरी प्लानिंग को और फिर उसे एग्जीक्यूट करने पे ध्यान दीजिए। आपके पास 6 महीने हैं Current Affairs पढ़ने के लिए, जुलाई अगस्त सितंबर अभी से लगातार पढ़ना आपको, सुबह 7 बजे डेली जुड़ना है। एटलीस्ट हम लोग यहाँ से 15 से 20 न्यूज तो कंप्लीट करेंगे और जो बचेगा मेरे भाई वो यहाँ पर भी निपटा लेंगे, एटलीस्ट अगर बचता है मेरे भाई, ठीक है।
क्लियर? बाकी आप किसी भी महापैक में एडमिशन ले सकते हैं, उसके लिए आपको Adda247 एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। कैसा लगा सेशन प्लीज यार कमेंट करके जरूर बताइएगा। ओके, एक बार कमेंट करके जरूर बताना कैसा लगा।